Abhinay maths पे स्वागत करता हूँ और SSC abhinay maths app पे भी करता हूँ। आपको पता होगा कि ये आज पाँच बजे से क्लास होनी थी, लेकिन ऐप पे लोड होने की वजह से वो क्लास नहीं हो पाई। जब भी आप कोई नया ऐप स्टार्ट करते हो तो इस तरीके की दिक्कतें आती हैं, लेकिन हमने कभी घबराया नहीं। हमारा सीधा सिंपल फंडा रहा है कि गम मेरे साथ बड़ी दूर तक गए, पाई ना जब मुझमें थकान तो वो खुद थक गए। हम नहीं थकते, परेशानियाँ थक जाएँगी। तो जब भी किसी नई चीज़ की शुरुआत होती है तो ऐसी छोटी छोटी दिक्कतें आती हैं, लेकिन हमने सोल्यूशन निकाल लिया। सर क्लास ले रहे थे, क्लास नहीं चल पाई, मैंने सर को तुरंत अपने पास बुलाया, मैंने कहा साथ में मिलके क्लास शुरुआत करेंगे, क्योंकि बड़ी चीज का आगाज मिलके होना चाहिए और मजा आना चाहिए। तो पहले मैं माफी चाहता हूं आज की इस बात के लिए कि आपकी एक घंटे क्लास डिले हुई और आगे से इस तरीके की दिक्कतें बिल्कुल नहीं होंगी। स्पेशली मैं आया ही माफी मांगने हूँ कि इस तरीके की दिक्कतें आगे ना आए, ठीक है। तो आज अभी जो क्लास हो रही है ये इंग्लिश की क्लास है, जो पांच बजे से जिसकी टाइमिंग है साढ़े छह तक, जो आज छह बजे स्टार्ट हो रही है, डेढ़ घंटे चलेगी। आज आप जानेंगे कि इंग्लिश क्या है। मैंने पहले भी आपको बताया कि हम पढ़ बहुत चीजें लेते हैं, हमें समझ में भी सब आ जाता है, लेकिन समझ में आने का मतलब ये नहीं है कि हमारा पेपर निकल गया। हमें लगता है जो आसान आसान चीजें हम पढ़ लेते हैं, टीचर ने सबको समझ आ गया और हमें लगता है सिलेक्शन हो जाएगा। ऐसा नहीं है। समझो जब क्लास में सेवेंटी परसेंट समझ में आए, सिक्सटी परसेंट समझ में आए, तो समझो कि कुछ अच्छा चल रहा है। हेलो, आवाज आ रही है? हाँ ठीक है। चलिए, आवाज किस चीज से आ रही है सर? बोर्ड से तो नहीं आ रही? कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है, मैनेज कर लेंगे, we will manage it. तो मैं ये कह रहा हूँ आज की जो क्लास है, अगली क्लास जो है वो आठ बजे से gs की होगी, जो ऑन टाइम होगी, ठीक है। आपके सिस्टम से ही आ रही है, आपके सिस्टम में ऑन है ना क्लास? सर के फोन में तो नहीं क्लास ऑन? हेलो, अच्छा अच्छा, शायद हमारी यहीं पे क्लास ऑन है, मैं एक बार देख लेता हूँ। अरे वाह वाह वाह, कोई बात, अब ठीक है, ठीक है। तो आज की क्लास इंग्लिश की क्लास होने वाली है, जो बस सर शुरू कर रहे हैं। मैं तो बस एक मिनट के लिए ही माफी मांगने आया था कि आगे से ऐसी दिक्कतें नहीं होंगी, हम सारी चीजें हैंडल कर लेंगे। हमने तुरंत सर्वर चेंज जो भी हो सकता था, मुझे तो ज़्यादा नॉलेज नहीं है, वो हमने सब कर लिया। तो क्लास शुरू करते हैं बिना किसी देरी के इंग्लिश के। आज आप जानोगे कि इंग्लिश है क्या, बेसिक्स क्या है इंग्लिश के। पहले एक बार ये जान तो लो कि हम क्या गड़बड़ कर रहे हैं, क्योंकि मैं ये बिल्कुल नहीं चाहता सर जैसे कि पाकिस्तान ने क्वालिफाई तो कर लिया लेकिन फाइनल में हार गया, यानी प्री तो क्वालिफाई हो जाए लेकिन उसके बाद मेंस में अच्छा ना कर पाओ। तो मेंस की 135 नंबर की तैयारी आपको करनी है, अगले साल के सीजीएल को क्रैक करना है और अच्छी पोस्ट लेनी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इंग्लिश की क्लास। सर शुरू करेंगे, बाकी सर बताएंगे कैसे कैसे क्या करना है, ठीक है। Thank you again, sorry.
Thank you Abhinay. Hello dear learners, कैसे हैं सभी? चलिए, ये कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम्स कई बार हो जाती हैं जो हमारे भी हाथ में नहीं होते, बट अच्छी बात है, बच्चों का प्यार साथ में और टीम अपनी बहुत अच्छी है, ठीक है। तो हम लोग क्लास स्टार्ट करते हैं। आज आपकी होनी है पहली क्लास, ठीक है। आ जाइए बच्चों, सबसे पहले एक बार मुझे कमेंट करके बताइए हमारे कितने ऐसे बच्चे हैं जिनको इंग्लिश से डर लगता है, एक बार जल्दी से बताएं। हमारे कितने ऐसे कैंडिडेट्स हैं, कितने ऐसे बच्चे हैं जिनको इंग्लिश से डर लगता है, जिनको लगता है कि इंग्लिश तो बहुत मुश्किल है, ठीक है, कितना भी समझ लो लास्ट में याद करनी पड़ती है। हैं ऐसे बच्चे हैं हमारे पास? अगर कोई भी बच्चे ऐसे हैं जिनको ये लगता है कि इंग्लिश हमें याद करनी पड़ती है और हम, हाँ, मुझे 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 चलिए, तो मतलब काफ़ी हमारे बच्चे ऐसे हैं जिनको इंग्लिश में, ठीक है, प्रॉब्लम है और इंग्लिश से डरते हैं। आज के बाद में, मैं ये तो नहीं कहूँगा आज के बाद में, लेकिन आज जो आपने शुरुआत की है, ये जो इंग्लिश Foundation Batch आपने ज्वाइन किया है और यहाँ से जो आपने शुरुआत की है इंग्लिश सीखने को लेकर, हम कोशिश करेंगे, मेरी 100% एफर्ट होगी और ये आपका ना आज तक का बेस्ट डिसीजन होगा। I will prove it, मैं इसको साबित करूंगा कि आज तक आपने इंग्लिश सीखने के लिए जितनी भी कोशिशें की हैं, जितने भी डिसीजंस लिए हैं, this is one of this is the best one. ये आपका बेस्ट डिसीजन है आज तक जो आपने इंग्लिश सीखने के लिए लिया है, ठीक है। इसके बाद में आपको इंग्लिश में कोई समस्या वगैरह नहीं होगी। It takes time, थोड़ा सा टाइम लगेगा, मैं आपको शुरुआत में बताते हुए चलता हूँ, ठीक है, लेकिन आपकी इंग्लिश हमेशा के लिए क्लियर हो जाएगी। क्योंकि देखिए, जब हम इंग्लिश पढ़ते हैं, मतलब मैं पढ़ाता हूँ इंग्लिश, तो हमारी कोशिश ये होती है कि हम चीज़ों को याद करने पर कम फोकस रखें, चीज़ों को समझने पे ज़्यादा फोकस रखें, जिससे कि पेपर में अगर नए क्वेश्चंस आए, नए पैटर्न, मान लीजिए पैटर्न चेंज हो जाए, ठीक है, तो भी हमारे बच्चे उसको विद कॉन्फिडेंस अटेम्प्ट कर पाए। तो अब ज़्यादा बातें नहीं करेंगे, हम लोग का तो रोज मिलना जुलना होगा, रोज काफ़ी बातें किया करेंगे, ठीक है। आज करते हैं आपकी क्लास स्टार्ट। आज की क्लास में सबसे पहले मैं आपके साथ में, क्योंकि हमारी फर्स्ट क्लास है और आज से हमें जो अप्रोच है, जैसा कि मैं हमेशा कहता रहता हूं, आपको पता है कि इंग्लिश जब हम सीखते हैं तो यहाँ पर प्रॉब्लम जो है, यहाँ पर जो प्रॉब्लम है वो इंग्लिश को लेकर नहीं है, प्रॉब्लम बच्चों को लेकर भी नहीं है। हमारे बच्चे बहुत मेहनती होते हैं, मैंने देखा बहुत ज़्यादा मेहनती होते हैं, ठीक है। इंग्लिश सीखने को लेकर इतनी मेहनत करते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, ठीक है, ज़रूरत से ज़्यादा कई बार कर लेते हैं। अप्रोच के साथ प्रॉब्लम होती है कि बच्चे जिस तरीके से इस लैंग्वेज को अप्रोच कर रहे होते हैं, जिस तरीके से इंग्लिश के यूजेस और कॉन्सेप्ट्स को अप्रोच कर रहे होते हैं, जिस तरीके से वो इसके क्वेश्चंस को पेपर में अप्रोच करते हैं, उसके साथ में दिक्कत। हम आज वो अप्रोच ही सीखेंगे। सबसे पहले आपकी क्लास भी स्टार्ट हो जाएगी, हम कुछ बेसिक्स भी इंग्लिश के सीखेंगे और वो अप्रोच मैं आज आपकी क्लियर कर दूंगा, ठीक है। लेकिन उससे पहले ना कुछ आपके लिए बेसिक पॉइंट्स हैं जो आपको ध्यान रखने, ये पीसेस ऑफ एडवाइस है जो आपको through out the syllabus follow करने ही करने। सबसे पहली advice, be regular and punctual. ये सारे बच्चों के लिए है। जैसे कि आपने देखा होगा कि होता क्या है कि आप किसी से पूछिए, किसी टीचर से पूछिए, किसी स्टूडेंट से पूछिए और उससे पूछिए कि ऑनलाइन और ऑफलाइन में से बेहतर क्या है, which way which method of learning is better, offline classes और ऑनलाइन क्लासेस? तो मुझे लगता है कुछ परसेंटेज अगर छोड़ दी जाए तो ज़्यादातर हमारे कैंडिडेट्स होते हैं वो यही कहते हैं कि ऑफलाइन इज़ बेटर। हालाँकि कुछ मायनों में होता भी है ऑफलाइन बेटर, ठीक है, लेकिन मैं बताता हूँ आपको ऑफलाइन बेटर क्यों होता है। अगर हम इस पे काम करें, इसके पीछे सबसे बड़ी वजह होती है कि ऑफलाइन क्लासेस में रेगुलरिटी और पंक्चुअलिटी आपको मेंटेन करनी पड़ती है और उसी से आप डिसिप्लिन होते हैं लर्निंग में, आपकी लर्निंग डिसिप्लिन होती है क्योंकि आप पंक्चुअल हैं, आप रेगुलर हैं, तो जो आपके एफर्ट्स हैं, जो आप लर्निंग कर रहे हो वो डिसिप्लिन्ड है, अनुशासित है। तो जब हम कोई काम अनुशासन के साथ करते हैं, ठीक है, एक सिस्टम को फॉलो करके करते हैं, तो उससे रिजल्ट आना ज्यादा स्वाभाविक हो जाता है, ठीक है। वही मैं आप लोगों से चाहूंगा। यहां पर है क्या कि जब हम ऑनलाइन में पढ़ते हैं तो आपको उसी तरीके की अप्रोच क्लासेस को लेकर रखनी जैसे हम ऑफलाइन में रखते हैं कि भाई हमारा एक शेड्यूल है पाँच बजे से लेकर सात बजे तक की हमारी क्लास है। आज किन्हीं कारण से हम छह बजे स्टार्ट कर रहे हैं, बट आगे से आपकी क्लास वही टाइम पे हुआ करेगी जो हमने अनाउंस किया है। मान लीजिए पाँच बजे से लेकर सात बजे तक आपकी क्लास है, तो आपको रेडी रहना है फाइव पी एम कि मेरी क्लास होनी है तो मुझे क्लास ही अटेंड करनी है, ठीक है, कोई भी क्लास मिस नहीं करनी है। ऑनलाइन में बच्चा ये सोचता है कि चलो भाई अभी नहीं कल देख लेंगे, तो Recorded वीडियो अवेलेबल हो गई होगा, कौन सी ऑफलाइन क्लास है मिस हो गई तो छूट जाएगा, बाद में देख लेंगे। ये अप्रोच नहीं लानी है until unless there is some emergency. जब तक कोई इमरजेंसी ना हो जाए तब तक आपको कोशिश करना है कि क्लास लाइव टाइम में मिस हो नहीं और कोई भी क्लास मिस ना हो और लेट ना हो। पंक्चुअलिटी रेगुलरिटी मेंटेन कीजिए। Prepare notes on your own, कोशिश कीजिए अपने नोट्स जो है वो खुद बनाइए। हालांकि हम आपको पीडीएफ देते हैं, ये जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ इसका पीडीएफ आपको मिलेगा, टॉपिक वाइज आपको असाइनमेंट्स भी मिलेंगे प्रैक्टिस के लिए, बहुत कुछ मिलेगा कंटेंट आपको। लेकिन फिर भी अगर आप टाइम निकाल पाए, जो आपको कोशिश करनी चाहिए कि जरूर निकालना है, ठीक है, तो अपने नोट्स बनाएं, उसका बहुत फायदा होता है। नोट्स बनाने से क्या होता है कि जो हमने पढ़ा होता है वो हमारा रिवीजन हो जाता है बहुत सिस्टम के साथ, शांति के साथ, ठीक है, एक फायदा। दूसरा फायदा, जब हम नोट्स बनाते हैं तो उसमें हमें कंफ्यूजन और डाउट्स निकल कर आते हैं जो हमने पढ़ा होता है उसमें से। फिर वो जो कंफ्यूजन डाउट्स होते हैं हम डाउट क्लासेस में पूछते हैं, उनके सोल्यूशन ढूंढते हैं, ठीक है, तो हमारी लर्निंग इंप्रूव होती है। और भी एक दो फायदे होते हैं नोट्स बनाने के, वो मैं आपको किसी दूसरी क्लास में फिर डिस्कस करूंगा। ये दो मेन फायदे हैं नोट्स बनाने के अपने खुद के। एक तो नोट्स बनाने से जो हमने पढ़ा होता है वो बहुत डिटेल के साथ हमारा रिवीजन हो जाता है, और उससे रिलेटेड जो डाउट्स और कंफ्यूजन होते हैं जो पेपर वाले दिन हमें फेस करने पड़ सकते हैं, वो हमें नोट्स बनाते समय ही पता चल जाते हैं कि भाई ये डाउट या कंफ्यूजन मुझे तो आ गया नोट्स बनाते समय। अपने टीचर से क्लियर कीजिए, लाइव क्लास में पूछिए, मैं आपके डाउट समझाऊंगा, ठीक है, ये हो गया। दूसरा, अगर पॉसिबल हो इंग्लिश को लेकर, बाकी को मैं नहीं कह रहा, बट इंग्लिश सीखने के लिए ना कुछ बुक्स अपने पास जरूर रखा कीजिए, अपने बैग में, अपने घर पर कुछ ऐसी बुक्स जरूर रखिए जो आप खाली टाइम में जब आपको लगे अब आपका समय है ना तो उसमें कुछ पढ़ो, कुछ भी पढ़ो।
इंग्लिश में जो आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन वाला सेक्शन होता है ना, उसकी प्रैक्टिस तो हम आपको काफी करवा देंगे, मतलब उनको प्रैक्टिस करवा देंगे, लेकिन फिर भी ना थोड़ी सी अपनी पढ़ने की आदत डालिए कि जो आप पढ़कर सीखेंगे समझेंगे ना, वो आपकी अपनी समझ होगी, वो हमें डेवलप करनी है, हर एक बच्चे को डेवलप करनी है। वो ऐसा तभी होगा जब आप पढ़ने की आदत डालेंगे। अब पीडीएफ से तो देखो कहानी पढ़ोगे तो उतनी अच्छी फील नहीं आती है, सबको पता है, ठीक है। तो आप ना बुक्स रखा कीजिए। मैं बच्चों को हमेशा ना अकेडमिक्स की बुक्स रिकमेंड करता हूँ। अकेडमिक्स की बुक्स किसी भी प्राइवेट स्कूल में जो सेवन्थ एट्थ की इंग्लिश की बुक्स होती है ना, वो ले लीजिए। आपके अड़ोस पड़ोस में, आपके घर में, परिवार में, या मतलब कोई भी बच्चा ऐसा है जो सिक्स सेवन्थ या एट्थ क्लास में पढ़ता है किसी प्राइवेट स्कूल में, तो आप उसकी इंग्लिश की बुक ले लीजिए। दो बुक्स होती हैं सेवन्थ में, दो होती हैं एट्थ में, एक होती है रीडर, एक होती है ग्रामर बुक। आप दोनों ले लीजिए, ठीक है। ग्रामर बुक में जो भी है वो पढ़िए, समझिए, और रीडर में जो चैप्टर्स दिए होते हैं उन चैप्टर्स को पढ़कर समझने की कोशिश कीजिए भाई चैप्टर में क्या पढ़ाया गया, ठीक है। धीरे धीरे से समझिए, मतलब फिर ओवर द टाइम आपकी स्पीड भी डेवलप हो जाएगी और आपको चीजें समझ में आने लग जाएंगी, ठीक है। तो उसमें चैप्टर पढ़िए, चैप्टर खत्म होने पे चैप्टर के एंड में एक्सरसाइज होती है, fill in the blanks, true false, match the words, ठीक है, उसको सॉल्व कीजिए। तो बुक्स को प्रेफर कीजिए, ठीक है। Make a habit of reading regularly, ये वही हो गया जो मैंने आपको बता दिया कि रेगुलरली पढ़ने की आदत डालिए। कुछ नहीं, एक पेज पढ़ो बस, रेगुलरिटी के साथ में पढ़ोगे ना तो एक पेज भी रोज का काम करेगा। ये नहीं कि हमने हफ्ते में, महीने में एक दिन निकाला और एक दिन फिर हमने दो चार पांच चैप्टर ही खत्म कर दिए, नहीं, ऐसा नहीं करना है। रेगुलरली पढ़ना है, रोज पढ़ना है, भले एक पेज ही पढ़ो। मैं कहता हूं एक पेज नहीं, आप एक पैराग्राफ पढ़ो, लेकिन पढ़ो डेली रेगुलरिटी के साथ। और दूसरी चीज, इंग्लिश सीखते समय ये मैंने जो नोटिस किया अपने मतलब दस ग्यारह साल के एक्सपीरियंस में जो मैंने नोटिस किया, सबसे बड़ी कमी जो हमारे बच्चों के साथ होती है वो पता है यही होती है। क्या कमी होती है कि वो पहले प्रैक्टिस करते हैं ऑनलाइन, चाहे यूट्यूब पर रहेगा या चाहे ऑनलाइन कोई बैच रहेगा, उन्होंने ज्वाइन किया टीचर से पढ़ने के लिए, तो टीचर्स क्या करेंगे या बच्चे क्या करेंगे, पहली क्लास है ना प्रैक्टिस शुरू कर देते हैं। क्वेश्चन आ गया उसका आंसर बताओ, ये मैंने क्वेश्चन दे दिया आपको, अब इस जल्दी से इसका आंसर बताओ। हमें प्रैक्टिस करनी है, जरूर करनी है। Practice makes man perfect, practice करने से आदमी परफेक्ट होता है, एकदम सही बात है और ऐसा होता भी है, ठीक है। लेकिन प्रैक्टिस करनी कब है? शुरुआत से प्रैक्टिस करनी है क्या? प्रैक्टिस का मतलब है something that you have learned, कुछ ऐसा जो आपने सीख लिया है, अब आप इसको ओवर द टाइम भूल ना जाओ, ठीक है। तो इसके लिए हम उसकी प्रैक्टिस करते रहते हैं। लेकिन पहले तो सीखा जाता है ना भाई, पहले तो सीखोगे, सीखने के बाद प्रैक्टिस करोगे ना। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, सीखना है। जो हमारा सिलेबस है, हमारे सिलेबस में जो ऐसे पॉइंट्स हैं, जो ऐसे एरियाज हैं जो पेपर में आते हैं, वो कॉन्सेप्ट्स पेपर में क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए सीखने जरूरी हैं, बट हमें उनको आता पता भी नहीं। बहुत से बच्चे उनको आता पता भी नहीं। जैसे मैंने भी यूट्यूब पे क्लासेस ली, आप लोगों को पता है, तो उन क्लासेस को देखकर बहुत से बच्चे कहते हैं ये बात तो हमें पता ही नहीं थी, हम तो दो साल से इंग्लिश पढ़ रहे थे, तीन साल से इंग्लिश पढ़ रहे थे, तो सोचो क्या पढ़ रहे थे।
आपको अपने सिलेबस के एरियाज ही नहीं पता है, आपको अपने सिलेबस में पता ही नहीं कि ये कॉन्सेप्ट ऐसे काम करता है या वैसे काम करता है, यह कॉन्सेप्ट भी है आपके सिलेबस में। तो सबसे पहले उन चीज़ों को जो आपको पता होनी चाहिए, आपको आनी चाहिए और नहीं आती हैं, पहले वो सीखो, लर्न देम। फिर क्या कीजिए, रिवाइज देम, फिर उनको रिवाइज करो जो आपने सीखा है ना। तो रिवीजन का तरीका मैंने आपको बताया है कि आप वीडियो को दोबारा देखकर रिवीजन कर सकते हो, अपने नोट्स बना के रिवीजन कर सकते हो, तो उसको रिवाइज कीजिए जो आपने पढ़ा है। फिर देखिए उसमें क्या कोई डाउट्स और कंफ्यूजन निकल कर आते हैं, ठीक है। अब फिर उसके बाद में प्रैक्टिस कीजिए। जब आपका रिवीजन हो जाए, रिवीजन से जो डाउट्स कंफ्यूजन हैं वो आपके क्लियर हो जाए, अब प्रैक्टिस शुरू करो। अब करो अच्छे से प्रैक्टिस, खूब अच्छे से प्रैक्टिस करो, ठीक है। तो ये अप्रोच हमें फॉलो करनी है। पहले सीखना है, सीधे क्वेश्चंस पे नहीं टूट पड़ना है, पहले सीखना है, ठीक है। सीखने के बाद में उन चीज़ों का जो हमने सीखी है हमें रिवीजन करना है। रिवीजन करते समय जो डाउट्स और कंफ्यूजन आएंगे वो हमें क्लियर करना है, ठीक है। अब फिर उसके बाद में प्रैक्टिस करनी है। अब फिर प्रैक्टिस तब तक करती रहनी है जब तक कि हमें सफलता ना मिल जाए, जब तक हमारा एग्जाम क्रैक ना हो जाए, जब तक हमारा सिलेक्शन हो जाए, तब तक हमें उसकी रेगुलरली प्रैक्टिस रिवीजन करते रहना है, लेकिन पहले सीखना है, ठीक है। ये क्लियर हो गया यहाँ तक? आ जाइए आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको ना इस बैच का थोड़ा सा सिलेबस इंट्रोड्यूस करवा देता हूं, जिससे कि बच्चों को हमारे एग्जैक्टली पता रहे कि हम क्या सीखने जा रहे हैं, ठीक। सबसे पहले मैं सिलेबस में आपको सिखाऊंगा the basics of language, English language के basics, basic terms, basic structures, जिनको समझे बगैर कॉन्सेप्ट्स को सीखा या समझा नहीं जा सकता। इसीलिए हमारे बच्चे जो होते हैं इंग्लिश को समझने के बजाय रूल्स की मदद से, तुमने देखा होगा, इंग्लिश पढ़ते हैं। वो इंग्लिश को पढ़ते कम है, रूल्स को पढ़ते जाते हैं। ये रूल है, ये एक्सेप्शन, ऐसे पढ़ते हैं। ऐसा उन्हें इसलिए करना पड़ता है क्योंकि वो लैंग्वेज के बेसिक्स और फंडामेंटल्स को ही नहीं समझ रहे होते हैं, ठीक है। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, इंग्लिश के बेसिक्स कवर करेंगे, फिर उसके बाद में चैप्टर वाइज कॉन्सेप्ट्स हैं और यूसेस हैं, उनको वन बाय वन डील करेंगे। फिर आप देखना कि वो आपको कॉन्सेप्ट्स और यूजेस कितना क्रिस्टल क्लियरली समझ में आते हैं। कोई रट्टा मारने की जरूरत नहीं, कोई रूल नहीं, कोई रट्टा नहीं, कोई एक्सेप्शन नहीं, सब बेकार की बातें होती हैं, बेवकूफ बनाने के लिए होती हैं चीजें, ठीक है। आपको कोई रूल और रट्टे की जरूरत नहीं पड़ेगी। यूट्यूब पे तो क्लास देखी है ना, समझ गया ना, हर एक चीज लॉजिकल है, बस उसके लिए खुद को तैयार करना पड़ता है। तो सबसे पहले हम खुद को उसके लिए तैयार करेंगे, ठीक है। फिर उसके ये आपका सिलेबस है वैसे द सेंटेंस। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे यहाँ से कि पहले हम डिटेल में ना सेंटेंस को समझेंगे। देखिए सेंटेंस ही सब कुछ है, सब कुछ सेंटेंस है, बाद में उसके बाद सब कुछ आता है, टेंस उसके बाद आता है, वॉइस उसके बाद आता है, पार्ट्स ऑफ स्पीच उसके बाद आते हैं। सबसे पहली चीज, आप लैंग्वेज को किस लेवल पे डील करते हो? हम एग्जाम्स में इंग्लिश को या लैंग्वेज को किस लेवल पे डील करते हैं? सेंटेंस लेवल पे डील करते हैं। तो जब तक हमें ये पता ही ना हो कि सेंटेंस क्या होता है, ठीक है, उसकी डिटेल्स हमारे पास ना हो, तब तक आप लैंग्वेज को कैसे सीखोगे? तो सबसे पहले हम ये सीखेंगे, उसके बाद में फ्रेजेस एंड क्लॉजेस, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं सेंटेंस के, इनको सीखेंगे। फिर parts of speech one by one, noun, pronoun, adjective, verb, adverb, conjunction, preposition, verbs, non finite verbs, ये सब। उसके बाद में determiners and articles, tense and conditionals, Subject verb agreement competition के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। Question tags, active and passive voice, direct and indirect narration, और फिर मिसलिनियस कॉन्सेप्ट्स। कुछ इंडिपेंडेंट कॉन्सेप्ट्स होते हैं इंग्लिश के जो किसी चैप्टर में फिट नहीं बैठते, लेकिन उन पर बेस्ड एग्जाम में क्वेश्चंस आते रहते हैं, ठीक है। फिर वो मिसलिनियस कॉन्सेप्ट्स हैं वो आपके करवाए जाएंगे। ये हो गया आपका ग्रामर सेक्शन। बाद वोकैब सेक्शन पे वोकैब एंड आरसी। आरसी का मतलब रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन। वोकैब और आरसी में देखिए हम क्या क्या कवर करेंगे। इडियम्स एंड फ्रेजेस, ये बेसिकली प्रैक्टिस वाला मटेरियल है। इडियम्स एंड फ्रेजेस हैं, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशंस हैं, एंटोनिम सिनोनिम है, ये प्रैक्टिस वाला कंटेंट है, इसकी हम आपको प्रैक्टिस करवाएंगे, ठीक है। फ्रेजल वर्ब्स सीखने वाला कंटेंट है वोकैब में, ये आपको सीखनी समझनी पड़ती है, ये प्रैक्टिस से केवल नहीं होता, ये आपको समझानी पड़ती है, वन बाय वन बतानी पड़ती है। जैसे आज आपने देखा होगा कि यूट्यूब पे क्लास भी होती है अपनी फ्रेजल वर्ब्स की, उसी तरीके से, ठीक है। स्पेलिंग्स ये भी समझने वाली चीज होती है, और होमोनिम्स पैरोनिम्स जो होते हैं, ये सब, ये आपकी वो वोकैब है जो समझाने से समझ में आती है, केवल पढ़ लेने से बुक में ये कंफ्यूजन क्रिएट करती है, ठीक है। बाकी ये जो है प्रैक्टिस वाली वोकैब है, ये आपको लाइव क्लास में पढ़ाया जाएगा। उसके बाद में अनसीन पैसेज हैं, सेंटेंस अरेंजमेंट है और क्लोजेस हैं, इनकी प्रैक्टिस। ये आपका सिलेबस है, ये कॉम्प्रिहेंसिव सिलेबस होता है कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में। इसको एक बार अच्छे से कर लेने के बाद में फिर कोई कोचिंग की जरूरत, कोई क्लास ज्वाइन करने की जरूरत, कोई दूसरा कोर्स लेने की जरूरत नहीं पड़ती है, काम हो जाता है। बट वही है, रेगुलरिटी और पंक्चुअलिटी मेंटेन आपको करनी है। ये आपका सिलेबस हो गया। अब इसके आगे बढ़ते हैं, हम करते हैं शुरुआत सेंटेंस। तो हमारा पहला टॉपिक आज से आपका स्टार्ट हो रहा है, अब आपका सिलेबस स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो हमारा पहला टॉपिक जो हम लोग कवर करने जा रहे हैं वो है दिस सेंटेंस। जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम इंग्लिश को डील करते हैं सेंटेंस लेवल पे, है ना। तो हमें सबसे पहले ये जो सेंटेंस होता है इसके फीचर्स, इसकी डिटेल्स सीखनी और जाननी है, फिर उसके बाद में हम अगले चैप्टर्स पे, अगले टॉपिक्स पे मूव करेंगे। अब जैसे अगर बच्चा सोचे कि भाई सेंटेंस में क्या डिटेल्स, क्या टॉपिक्स हो सकते हैं जो हमें जानने, तो देखो सबसे पहले what is a sentence, sentence है क्या, parts of the sentence, sentence के पार्ट्स क्या होते हैं, types of the sentence, what makes a sentence incorrect, किस वजह से सेंटेंस इनकरेक्ट हो जाता है, ठीक है, and grammatical function of the words in the sentence. Sentence में जो हमने वर्ड्स यूज किए होते हैं उनके ग्रामेटिकल फंक्शन क्या होते हैं। जैसे सेंटेंस में यूज किए गए वर्ड्स क्या काम कर रहे होते हैं, कोई वर्ड सब्जेक्ट होता है, कोई वर्ड ऑब्जेक्ट होता है, कोई सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होता है, कोई ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट होता है, कोई मॉडिफायर होता है, ठीक है। तो ये जो ग्रामेटिकल फंक्शन है ये हमें समझ, शुरुआत करें types and parts of the sentence. अगर हम सेंटेंस के टाइप्स और पार्ट्स की बात करें, ठीक है, कि सेंटेंस जो होते हैं वो कितने टाइप्स के होते हैं और सेंटेंस के पार्ट्स क्या होते हैं। सबसे पहले हम इसे सीखते हैं। तो देखिए The sentence. आप में से कोई बच्चा मुझे, कोई क्या सारे लोग बताओ, डिफाइन द सेंटेंस। आपको जो भी पता है, जितना भी पता है, सेंटेंस की डेफिनेशन बताइए। मैं आपके कमेंट्स देख रहा हूं, मैं आपके कमेंट्स देख रहा हूं। आप सभी लोग सेंटेंस को एक बार डिफाइन कीजिए। अगर आपसे कोई पूछे, मैं ही पूछ रहा हूं फिलहाल में, what is a sentence, sentence क्या होता है, तो आप मुझे क्या बताएंगे कि सेंटेंस क्या होता है? सारे बच्चे देखिए, कुछ बच्चे हैं उनको शायद आज लैपटॉप पर एक्सेस करने में क्लास को प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है, तो आज के लिए आप थोड़ा हमारे साथ एडजस्ट कीजिए, ठीक है। और अगली क्लास से, नेक्स्ट क्लास से आप लैपटॉप पर भी क्लासेस को एक्सेस कर पाएंगे, ठीक है। बस इस क्लास के लिए थोड़ा सा मैनेज कर लीजिए, एडजस्ट कर लीजिए हमारे साथ में, ठीक है। अगली क्लास से आप लैपटॉप पर भी उतने ही अच्छे तरीके से अपनी क्लासेस देख पाएंगे जितना अच्छे तरीके से आप ऐप इस पे देख रहे हैं मोबाइल पे, ठीक है। बढ़िया भाई, बहुत अच्छे बच्चों ने बहुत अच्छी बताई, हाँ वेरी गुड। खैर, there is always room at the top. There is always room at the top का मतलब ये होता है कि सुधार की गुंजाइश हमेशा होती है। आप कितना भी बेहतर हो लेकिन और बेहतर बनने का स्कोप हमेशा रहता है, ठीक है। तो ये जो आप लोगों ने डेफिनेशन अपनी बताई है, ठीक है, इसको देखो मैं आगे थोड़ा सा इंप्रूव करता हूं। It is a language unit which makes a complete sense. It is a language unit which makes a complete sense. Sentence एक लैंग्वेज यूनिट होती है जो कि एक कंप्लीट सेंस कन्वे करती है, ठीक। लैंग्वेज यूनिट, भाषा की इकाई। जैसे हम भाषा पढ़ते हैं तो भाषा में बहुत से मतलब यूनिट्स होती हैं, इकाइयां होती हैं, उनसे जुड़ के लैंग्वेज हमारी बनती है, ठीक है। अगर मैं आपसे पूछूं what is the basic unit of language, तो basic unit of language is letters, अक्षर होते हैं। लेटर्स जो होते हैं उनसे वर्ड्स बनते हैं, वर्ड्स जो होते हैं उनसे सेंटेंसेस बनते हैं। हालांकि इसके बीच में भी फ्रेजेस एंड क्लॉजेस होते हैं, हम उनको अलग में डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये इस तरीके से आपका होता है।
तो अगर हम लैंग्वेज यूनिट्स की बात करें तो लेटर्स हो गए, लेटर्स से वर्ड्स बन गए और वर्ड्स से सेंटेंसेस बन गए। तो ये सब लैंग्वेज यूनिट्स हैं, भाषा की इकाइयां हैं, भाषा को हम इन लेवल्स पे डील करते हैं। अब जो लेटर्स होते हैं they don't have meaning, don't have meaning. Language letters में कोई मीनिंग नहीं होता, वो सिंबल्स होते हैं साउंड्स के simple, they don't have any meaning. जैसे हमने ए लिखा, वाई लिखा, ठीक है, तो इसका कोई मीनिंग नहीं है, यू लिखा, इसका कोई मीनिंग नहीं है, ठीक है। तो letters don't have meaning but words have meaning, words have meanings. Words में मीनिंग होता है, लेकिन वर्ड्स का जो मीनिंग होता है ना वो कोई कंप्लीट थॉट या आइडिया एक्सप्रेस नहीं करता। मतलब मैं जो कहना चाह रहा हूं आप इसको ऐसे समझिए, सपोज हमने यहां पर एक वर्ड लिख दिया स्कूल, ठीक, या हमने वर्ड यहां पर लिख दिया फ्रेंड, या हमने वर्ड लिख दिया स्काई, या या हमने वर्ड लिख दिया चैनल। तो ये जो वर्ड्स है ना इनके साथ में कोई ना कोई मीनिंग तो अटैच्ड है। जैसे हमने यहाँ पे लिख दिया गुड, हमने लिख दिया play. So all these words have got some meaning, इन सबके साथ में कोई ना कोई मीनिंग अटैच्ड है। लेकिन ये जो वर्ड्स हैं वो किसी आइडिया को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे हैं, कोई थॉट रिप्रेजेंट नहीं कर रहे हैं, ठीक। सेंटेंस जो होता है इसमें भी मीनिंग होता है, लेकिन जो सेंटेंसेस का मीनिंग होता है वो एक कंप्लीट थॉट को, एक कंप्लीट आइडिया को कन्वे करता है। बस ये डिफरेंस हमें ध्यान रखना है। तो सेंटेंसेस जो होते हैं वो ऐसी लैंग्वेज यूनिट्स होती हैं which make a complete sense, जो एक कंप्लीट सेंस कन्वे करते हैं, कंप्लीट पूरा सेंस का मतलब यहाँ पे थॉट या आइडिया है, ये ध्यान रखना है। सेंटेंस सेंस का मतलब यहाँ पे एक थॉट या आइडिया है। चलिए ये हो गया, आगे बढ़ते हैं। जैसे आप देखेंगे कि जो सेंटेंस वर्ड होता है ना, इसका रूट वर्ड सेंटी होता है। सेंटी का मतलब होता है सेंस, मीनिंग। तो सेंटेंस एक ऐसी लैंग्वेज यूनिट होता है जो कि एक कंप्लीट मीनिंग या थॉट कन्वे करे। अब जैसे कि आपको पता है, आप लोगों ने ज्यादातर बड़ा अच्छा कमेंट भी किया है कि sentence is a group of words. Sentence क्या होता है? सेंटेंस ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है। एक्चुअली ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स ही होता है, ठीक। लेकिन एक चीज बताइए, क्या any group of words is a sentence? क्या कोई भी ग्रुप ऑफ वर्ड्स जो होता है वो सेंटेंस होता है? नहीं, हर एक कोई भी ग्रुप ऑफ वर्ड सेंटेंस नहीं होता। जैसे मैं आपको एक सेंटेंस बताता हूं यहाँ पर, देखिए ऐसे समझ लीजिए, Mohan school Sunday not goes on does. जल्दी से सारे बच्चे कमेंट करके बताएं, क्या ये लिखा गया जो ग्रुप ऑफ वर्ड है ये बच्चे कोई सेंटेंस है? देखो तो, Mohan school Sunday not goes on does.
नहीं, ग्रुप ऑफ वर्ड्स तो है बट सेंटेंस नहीं है। तो जो बच्चे हमारे ये कहते हैं कि ग्रुप ऑफ वर्ड्स को हम सेंटेंस कहते हैं, तो उसमें ना आपको थोड़ा सा मैं चाहता हूं इंप्रूवमेंट करें, ठीक है। यहां पर तीन चीजें, ग्रुप ऑफ वर्ड्स को अगर हम सेंटेंस कहते हैं तो आप मुझे ये बताइए कि यहां पर ये जो मैंने एक गो वर्ड लिखा है और उसके बाद में फुल स्टॉप लगा दिया है, can we call it a sentence? क्या हम इसे सेंटेंस कह सकते हैं? जैसे मैंने लिखा go, is it a sentence? कोई लोग हैं मान लो, मतलब कोई रेस वगैरह होनी है, वहां पर लोग अपना खड़े हुए हैं and they are ready to run, दौड़ने के लिए तैयार खड़े हैं, ठीक है। They are just waiting for the order, order का इंतजार कर रहे हैं। जो पर्सन ऑर्डर, जिसे ऑर्डर देना है, उसने कह दिया run, is it a sentence? क्या रन जो है वो सेंटेंस है या नहीं है? है बेटा? तो गो तो सेंटेंस है but it is not a group of words, ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स तो नहीं है, तो सिंगल वर्ड है बट सेंटेंस है। तो यहाँ पे ना हमें थोड़ा सा मतलब जो किताबी बातें होती हैं, जो बुकिश बातें होती हैं, उनको हटाकर थोड़ा सा लॉजिकल अप्रोच लानी है। ये जब लॉजिकल अप्रोच हम डेवलप कर लेंगे ना, तभी जाके ये लैंग्वेज समझ में आएगी, तभी कमांड अच्छी आएगी, ठीक है। ये बहुत सी बातें हमने याद तो कर रखी है, हमें पता तो है, बट उनका कोई सिर पैर नहीं है, वो लॉजिकल नहीं है, बहुत बार वो काम नहीं करती, जरूरत पे काम बिल्कुल नहीं करती। ये कंफर्म है कि जब जरूरत आपको पड़ेगी ना तभी वो काम नहीं करेगी, ठीक। तो हमें यहाँ पे थोड़ा सा इसको समझ लेने की जरूरत है कि ऐसा नहीं है कि ग्रुप ऑफ वर्ड जो होता है वही सेंटेंस होता है, ठीक है। Single word can be a sentence. ऐसा भी नहीं है कि कोई भी ग्रुप ऑफ वर्ड जो होता है वो सेंटेंस ही होता है। अब जैसे ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स नहीं है बट ये सेंटेंस है, ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स है बट ये सेंटेंस नहीं है। बात समझ में आ रही है? हाँ, तो ये इंपेरेटिव सेंटेंस है ना, जो बच्चे समझ गए ठीक है, जो नहीं समझ गए उन्हें बता देता हूँ, आप ऐसे समझिए। ये जो हमने गो लिखा ना बच्चे, ये इंपेरेटिव सेंटेंस है। जब हम किसी को ऑर्डर, एडवाइस या रिक्वेस्ट करते हैं तो वो इंपेरेटिव सेंटेंस होते हैं। उनका सब्जेक्ट हमेशा यू होता है, जो लिखा बोला नहीं जाता बट अंडरस्टूड होता है, वो अंडरस्टूड होता है। तो यहाँ पे इसका सब्जेक्ट यू जो है ना वो अंडरस्टूड है, लिखा बोला नहीं गया, लेकिन है यू। तो ये जो हमने गो लिखा है ये सिंगल वर्ड का सेंटेंस है, इंपेरेटिव सेंटेंस है, ये किसी को कमांड किया गया है, जाओ, ठीक। अब ये वाला सेंटेंस क्यों नहीं है? क्योंकि ये सही लॉजिकल फॉर्म में नहीं लिखा गया। जिसको हमें सही करना है तो ऐसे लिखना पड़ेगा, Mohan does not go to, ये गलती से यहाँ पर गोज हो गया था, इसको सही कर देता हूं मैं, ठीक है। Mohan does not go to school on Sunday.
ये सेंटेंस है, ये सेंटेंस नहीं है। तो जो ग्रुप ऑफ वर्ड्स होता है ना, उसको ग्रामेटिकल ऑर्डर में होना चाहिए, उसको ग्रामेटिकल ऑर्डर में होना जरूरी है। ऐसा नहीं कि आपने वर्ड्स को किसी भी तरीके से ग्रुप करके लिख दिया, किसी भी ऑर्डर में लिख दिया, ऐसा नहीं होता। उनका ऑर्डर जो है ना ग्रामेटिकल होना चाहिए। आपको मैं एक चीज़ और बताता हूँ, जैसे हम लोगों की मदर टंग हिंदी है, ठीक है, और हिंदी जो है इसकी ओरिजिनल लैंग्वेज संस्कृत है। मुझे ज़्यादा जानकारी नहीं है संस्कृत की, लेकिन जितना मैं आपको बताने जा रहा हूँ उतने की मुझे जानकारी है। बाकी जिन बच्चों ने संस्कृत को थोड़ा ध्यान से पढ़ा है, क्योंकि मैंने नहीं पढ़ा है, ठीक है, तो संस्कृत में क्या होता है कि जो वर्ड ऑर्डर होता है ना वो रिजिड नहीं होता, फ्लेक्सिबल होता है, ठीक। आप वर्ड्स को किसी भी ऑर्डर में लिखिए सेंटेंस में, वो मीनिंग वही कन्वे करते हैं, क्योंकि वहां पे विभक्ति धातु रूप वगैरह होते हैं, वो मेंटेन कर लेते हैं मीनिंग को। इंग्लिश के साथ में ऐसा नहीं है। इंग्लिश के साथ में क्या है कि ये स्ट्रक्चर वाइज एक रिजिड लैंग्वेज है, स्ट्रक्चर वाइज एक रिजिड लैंग्वेज है। जो बच्चे इस बात को समझ रहे हैं बहुत अच्छी बात है, जो नहीं समझ रहे हैं यहाँ पे देखो, मैंने लिखा राम ने आम खाया, ठीक है, आम राम ने खाया, ठीक है, खाया आम राम ने, ठीक है, राम ने खाया आम, ठीक। अब यहाँ पे जो वर्ड्स है ना, आप देखोगे तो हमने उनको फोर वेज में अलग-अलग शफल करके ऐसे लिख दिया। अब मुझे नहीं लगता कोई कंफ्यूजन हो रहा होगा मीनिंग वाइज, ठीक है। स्ट्रक्चर वाइज जो सेंटेंस है, these are four different sentences structure wise, but they are conveying the same meaning, वो वहां पे अंडरस्टूड है, ठीक है। अब यही बात हम जरा इंग्लिश के साथ में करके देख लेते हैं। Ram ate mango, mango ate Ram, ate mango Ram. ये नंबर क्या पड़ गया बच्चों, एक मिनट। राम, हम्म, अब मैंगो लिख लेना यहाँ पर, राम अ मैंगो एट।
आया कुछ समझ में? अब यहाँ देखो, यहाँ पर ये चारों सही है, ये वाला थोड़ा आपको अजीब लग रहा होगा फोर्थ, लेकिन वो सही है। राम एट अ मैंगो, सही। अब मैंगो एट राम, खैर उसको देख लेंगे सही है गलत है, लेकिन एट अ मैंगो राम गलत, राम मैंगो एट, ये फोर्थ भी गलत है। कुल मिला के ये दो तो गलत है, ये कंफर्म है सही है और ये इलॉजिकल है। ग्रामेटिकली ये सही है, ग्रामेटिकली ये सही लिखा हुआ है, ठीक है, बट हमें पता है उसका जो मीनिंग निकलेगा वो उस हिसाब से लॉजिकली गलत है, ठीक है। क्यों गलत है? क्योंकि इसका मतलब ये निकलेगा कि मैंगो ने राम को खा लिया, जो कि हमें पता नहीं हो सकता, मैंगो फ्रूट है वो किसी चीज को नहीं खा सकता, ठीक है। तो गलत ये भी है बेसिकली, ग्रामेटिकली सही है बट इलॉजिकल है, और ये जो है ये अनग्रामेटिकल है। तो यहाँ पर हमें समझना है कि जो इंग्लिश है ना वो स्ट्रक्चर वाइज एक रिजिड लैंग्वेज है, आप स्ट्रक्चर के साथ में शफल नहीं कर सकते, ठीक है। ऐसा करने से सेंटेंस का मीनिंग या तो बदल जाएगा, जो आप कहना चाहते हो उसके अलावा दूसरा मीनिंग कन्वे हो जाएगा। भाई मान लो राम और मैंगो में अगर आप सब इनकी पोजीशन चेंज कर दोगे तो फिर वो मीनिंग बदल जाएगा, या फिर आपका सेंटेंस हो सकता है अनग्रामेटिकली हो जाए, ठीक है। तो ये हमें ध्यान रखना है कि स्ट्रक्चर वाइज जो इंग्लिश है वो एक रिजिड लैंग्वेज है, यहाँ पर स्ट्रक्चर के साथ में आप बहुत ज्यादा एक्सपेरिमेंट्स नहीं कर सकते, ठीक है। तो कोई भी ग्रुप ऑफ वर्ड सेंटेंस नहीं होता है। सेंटेंस क्या होता है उसके लिए तीन कंडीशंस होती हैं जो आपको समझनी है। कोई भी सेंटेंस जो है वो कंप्लीट सेंस कन्वे करे, एक कंडीशन। दूसरी कंडीशन उसका स्ट्रक्चर ग्रामेटिकल हो, सिंटैक्स जो है उसका प्रॉपर हो, और तीसरा वो जो मीनिंग कन्वे करे वो मीनिंग लॉजिकल हो। ये तीन कंडीशंस होती हैं, इनको जो स्ट्रक्चर पूरा करे वो सेंटेंस है, ठीक है। संस्कृत जिन बच्चों ने पढ़ी हुई मेरी बात समझ गए होंगे। मैंने हिंदी का एग्जाम्पल लिख दिया, आ, राम ने आम खाया, क्योंकि मुझे संस्कृत में नहीं पता ये बात कैसे कही जाएगी, ठीक है। लेकिन जिन बच्चों ने संस्कृत पढ़ी है उनको ये बात बहुत बेहतर तरीके से समझ में आ गई होगी जो मैंने कही है, ठीक है। कोई भी स्ट्रक्चर सेंटेंस है या नहीं है, ये जज करने के तीन पैरामीटर्स हैं जो आपको समझने हैं। एक, कंप्लीट मीनिंग कन्वे करे, उसका थॉट और उसका मीनिंग कंप्लीट हो, पहली चीज। दूसरी बात, उसका जो स्ट्रक्चर है वो ग्रामेटिकल हो, सिंटैक्स वाइज। और तीसरा, जो मीनिंग कन्वे किया जा रहा है वो मीनिंग लॉजिकल हो, साई बाय मीनिंग ना हो, ठीक है। जो मीनिंग है वो एक लॉजिकल मीनिंग हो, ठीक है। अब मैं ये बातें आपको ना एक दो एग्जांपल से समझाता हूँ, सारे बच्चे इधर ध्यान देंगे मुझे। देखो, हमने एक सेंटेंस लिखा, if he does not agree with your friends, if he does not agree with your friends, एक लिख दिया। दूसरा देखो, They have not invited I, ठीक है। तीसरा, तीसरा सेंटेंस एक मैं आपको लिख देता हूं जो कि देखने में लगेगा सही बट होगा नहीं सही, ठीक है। तीसरा मैंने लिख दिया the stone shouted at me, ऐसे कुछ लिख देता हूं। या एक, एक मिनट, एक मिनट बच्चे, एक मिनट। दे किल्ड मी, ठीक। अब आप इन तीनों स्ट्रक्चर्स को देखिए और मुझे जल्दी से बताइए, can these three structures qualify as a correct sentence? क्या ये तीनों स्ट्रक्चर्स एक करेक्ट सेंटेंस कहे जा सकते हैं? Can we consider them a proper sentence? क्या हम इनको प्रॉपर सेंटेंस मान सकते हैं? If he doesn't agree with your friends, they have not invited I and they killed me. Which of these three structures is not a proper sentence? Somebody is asking, sir, live class है, हमें कैसे पता चलेगा? बेटा तुम्हारे कमेंट को रिप्लाई कर रहे हैं, मुझे लगता है इससे तुम जान जाओगे ये लाइव क्लास होगी। चलो अब यहाँ पे देखो सारे बच्चे समझना, ये जो हमने लिखा ना he does not agree with your friends, अगर हम इसमें इफ हटा दें और केवल इतना लिख दें he does not agree with your friends, तो ये कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो अगर ये केवल इतना लिखा हो he does not agree with your friends, तो ये एक कंप्लीट सेंटेंस होगा, हम इसको सेंटेंस कहेंगे and this structure will qualify as a sentence. ये एज अ सेंटेंस क्वालिफाई कर जाएगा स्ट्रक्चर, ठीक है। लेकिन अभी क्या है, जब आप इफ लिखोगे तो ज्यादातर बच्चे जानते होंगे कि इफ के साथ में लिखा गया स्टेटमेंट एक कंडीशन होता है, जिस कंडीशन में कोई काम होता है या किया जा सकता है। आप ध्यान से देखो, ये जिस एक्शन की कंडीशन है वो एक्शन यहाँ पे मेंशन नहीं है। हमने लिख तो दिया if he doesn't agree with your friends, अगर वो तुम्हारे फ्रेंड्स के साथ में एग्री नहीं हुआ तो फिर क्या होगा, नहीं हुआ तो क्या होगा, वो मीनिंग मिसिंग है। तो the meaning is not complete, meaning is incomplete. तो अगर मीनिंग इनकम्प्लीट है then this structure does not qualify as a sentence. तो ये structure as a sentence qualify नहीं करता, ये गलत है, मतलब हम इसको गलत की कैटेगरी में डाल देंगे, ठीक है। We will not accept this structure as a sentence. Next में जाओ, they have not invited I.
उन्होंने तो मुझे इनवाइट नहीं किया। तो हमें पता है आई स्पीकर को रेफर करता है, आई जो होता है ये स्पीकर के लिए यूज होने वाला प्रोनाउन है। लेकिन जब आप किसी पर्सनल प्रोनाउन को किसी वर्ब का या प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट बना के लिखते हो तो उसका ऑब्जेक्टिव केस लिखना पड़ता है। अब ऑब्जेक्टिव केस तो मी होता है, आई तो होता नहीं है। तो ये स्टेटमेंट भी अभी एज अ सेंटेंस क्वालिफाई करेगा बट गलत माना जाएगा। तो हमें इसको सही करना है, तो ग्रामेटिकल मिस्टेक्स होती हैं तो वो आप ऐसे कर दो, मी सही हो गया। अब नेक्स्ट में जब नेक्स्ट में आप देखोगे तो यहाँ पर हमने किल्ड के बाद में मी लिख रखा है, पहले से ही लिख रखा है मी। दे हमारा सब्जेक्ट है, थर्ड पर्सन प्रोनाउन, और मी ऑब्जेक्ट है। मुझे बताइए सही है गलत? सारे बच्चे एक बार कमेंट करके बताइए, ओनली दिस थर्ड वन। ये जो थर्ड सेंटेंस हमने लिखा है, सी सेंटेंस लिखा है, दे किल्ड मी, ये सही है या गलत है? इसको सारे बच्चे कमेंट कीजिए। All those who are live at the moment have to comment the answer. जितने भी बच्चे इस समय लाइव हैं सबको ये आंसर कमेंट करना है। दे किल्ड मी, क्या ये सेंटेंस जो है वो ग्रामेटिकली और लॉजिकली, मतलब एक लॉजिकल सेंस कन्वे कर रहा है, कंप्लीट सेंस कन्वे कर रहा है, ग्रामेटिकल है? बताओ जल्दी से बताओ। हाँ, बहुत बच्चे बोलेंगे सही है। हाँ, अब वो तो अभी इनको सुधारना है ना, अभी धीरे धीरे लाइन पे लाना है। ये पहली क्लास है, सुधार होगा तुम्हारे अंदर, जबरदस्त सुधार होगा। ऐसा सुधार होगा कि तुम इंग्लिश पढ़ने के साथ ना पढ़ाने भी लग जाओगे। गलत है। अब देखो ये ग्रामेटिकली सही है, ग्रामर की इसमें कोई मिस्टेक नहीं है। दे सब्जेक्ट है, किल्ड पास्ट इंडेफिनिट टेंस की वर्ब है, मी ऑब्जेक्ट है, सही है, ग्रामेटिकली कोई मिस्टेक नहीं है, ठीक है। मीनिंग भी कंप्लीट है कि मुझे मार डाला, तो मीनिंग कंप्लीट है। ये वाला पहला चेकबॉक्स टिक कर दो, ठीक है। स्ट्रक्चर ग्रामेटिकल है, दूसरा चेकबॉक्स टिक कर दो, ये दो चेकबॉक्स टिक हो गए। तीसरे वाले ने उलझा दिया। Does it convey logical meaning? क्या मीनिंग लॉजिकल है ना? ये लॉजिकल नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ आप समझिए। मी का मतलब है फर्स्ट पर्सन, फर्स्ट पर्सन का मतलब है स्पीकर। तो स्पीकर ये कह रहा है कि उन्होंने मुझे मार डाला। ठीक है, हो सकता है स्पीकर को किसी ने मार डाला हो, बट वो भी स्पीकर नहीं बचेगा ना मर जाने के बाद में। जो किल हो गया है फिर वो बता कैसे सकता है किसी को इन्होंने मुझे मार डाला? Illogical, not a logical context, ये कॉन्टेक्स्ट लॉजिकल नहीं है। तो ये सेंटेंस कुल मिला के गलत है, ठीक। अब हमें क्या करना है, इसको सही करना है। अब इसमें ग्रामेटिकल मिस्टेक थी तो हमने ग्रामर के अकॉर्डिंग सही कर लिया। अब इसमें है इलॉजिकल मिस्टेक, ठीक है। अब इसको आप किसी ऐसा कॉन्टेक्स्ट दो इस सेंटेंस को जिससे कि लॉजिकल बन पाए, तो ये सही हो जाएगा। अब ऐसा क्या कर सकते हो, पता है क्या कर सकते हो आप? आप इसमें लिख दो दे ऑलमोस्ट किल्ड मी, ऐसे लिख दो दे ऑलमोस्ट killed me, लो सही हो गया। समझदार बच्चा जान गया होगा ये क्यों सही हो गया, क्योंकि दे ऑलमोस्ट किल्ड मी का मतलब नॉट एग्जैक्टली, एग्जैक्टली उन्होंने मुझे नहीं मार डाला बट अधमरा कर दिया, ठीक है, तो ये सही हो गया। या फिर आप देखो, अगर ऑलमोस्ट नहीं लिखना चाहते हो, मैं आपको एक और तरीका बताता हूं। अगर आप ऑलमोस्ट नहीं लिखना चाहते हो, ठीक है, तो एक तरीका है कि आप इस वर्ब को पास्ट इंडेफिनिट के बजाय ना फ्यूचर इंडेफिनिट बना दो। ऐसे लिख दो they will kill me, they will kill me, वो मुझे मार डालेंगे। मान लो उन्होंने मुझे धमकी दी है, ढूंढते घूम रहे मुझे, ठीक है, तो समवन कैन से, कोई ये बात कह सकता है they will kill me. Past indefinite use करोगे तो देखो गलत है, आप फ्यूचर इंडेफिनिट में यूज कर लो यही verb they will kill me, सही हो जाएगा। या ऑलमोस्ट लिख दो इसी के साथ में दे ऑलमोस्ट किल मी, तो भी सही जाएगा। तो बात समझ में आ रही है, जब भी कोई सेंटेंस, कोई स्ट्रक्चर सेंटेंस है या नहीं है, तो ये मत कहा करो कि ग्रुप ऑफ वर्ड्स है। Single word can be a sentence and a group of word can not be a sentence. ऐसा भी हो सकता है कि सिंगल वर्ड आपका सेंटेंस हो, वो तो ग्रुप नहीं है। ऐसा भी हो सकता है कि ग्रुप ऑफ वर्ड्स हो लेकिन सेंटेंस ना हो। आई बात समझ में? तो मेन बात ये है, ये तीन पॉइंट्स आपको ध्यान रखने हैं। सेंटेंस एक ऐसा स्ट्रक्चर होता है, एक ऐसी लैंग्वेज यूनिट होती है जो एक कंप्लीट मीनिंग कन्वे करे, जिसका मीनिंग कंप्लीट हो, आधा अधूरा ना हो, जो कि ग्रामेटिकल स्ट्रक्चर में लिखा गया हो, ग्रामेटिकल फॉर्म में स्ट्रक्चर में लिखा गया सेंटेंस हो, ठीक है, और एक लॉजिकल कॉन्टेक्स्ट कन्वे करता हो। मेरी टीचिंग में ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, तो जब मैं आपको पढ़ाऊंगा समझाऊंगा तो ये बेसिक्स हैं मेरी टीचिंग के, ये आपको पहले पता होना चाहिए कि ऐसे हमें लैंग्वेज को अप्रोच करना है। ये नहीं कि बुक में लिखा है ऐसा ऐसे होता है, हमने याद करे बैठे हुए हैं, वो बुकिश नॉलेज से काम नहीं होता। टाइम बहुत खराब होता है उसमें, बहुत खराब होता है। इस तरीके से एक बार मेहनत तो करनी पड़ती है बट काम हो जाता है एक ही बार में। चलिए तो फिर मैं बात आपको समझाता हूँ। हम लोग ये पढ़ रहे थे कि सेंटेंस क्या होता है, ठीक है, और सेंटेंस के टाइप्स और पार्ट्स क्या होते हैं, ठीक है। तो इतनी देर में मैंने आपको ये समझा पाया कि सेंटेंस क्या होता है। Sentence is a language unit which has a complete sense, is written in a grammatical form and refers to some logical context, जो किसी लॉजिकल कॉन्टेक्स्ट को कन्वे करता है। It could be a group of words and it could not be a group of words. ऐसा भी हो सकता है ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स हो और ऐसा भी हो सकता है ये ग्रुप ऑफ वर्ड्स ना हो, ठीक है। सेंटेंस क्या होता है समझ में आया? आ जाइए आगे बढ़ते हैं। अब हम पढ़ते हैं टाइप्स ऑफ सेंटेंस या पार्ट्स पहले देख लेते हैं, पार्ट्स ऑफ द सेंटेंस। कोई बच्चा मुझे बताएगा कि पार्ट्स ऑफ द सेंटेंस क्या होते हैं? जल्दी से सारे लोग कमेंट करके बताएं what are the parts of sentence. Sentence के पार्ट्स क्या होते हैं? हम्म, इनको भी बोलने दें, इनका भी कमेंट देखते हैं। सर मजा आ रहा है, बहुत अच्छी बात है बेटा, अभी तो बहुत मजा आएगा, अभी तो बेसिक है थोड़ा सा ना, तो यहाँ पे आपको ऐसा लग सकता है कि थोड़ा सा अभी स्लो है, ऐसे ही मतलब बहुत मजा आएगा आगे तो।
ये शुरुआत की दो तीन क्लासेस होती है ना, इनमें बच्चों की फाउंडेशन रखनी होती है। तो यहाँ पे थोड़ा सा आपको ऐसा लगता है, एक बार ये समझो तो सही, ये अप्रोच जिस तरीके से मैं लैंग्वेज को अप्रोच करता हूँ, जो जिस तरीके से मैं क्वेश्चंस को अप्रोच करता हूँ, एक बार इस अप्रोच में आओ तो सही मेरे साथ, फिर मैं तुम्हें दिखाता हूँ। इंग्लिश तो बेमतलब लोगों ने हवा बना रखी है, बच्चों का टाइम खराब करवाते हैं, बेमतलब पागल बनाते हैं, कोई जरूरत नहीं है। आप बच्चों को ईमानदारी से मेहनत से पढ़ाओ, बच्चे का वैसे सुधार हो जाएगा, कोई उसको बेवकूफ़ बनाने की जरूरत नहीं। Two, subject verb object subject and predicate, बढ़िया। अब देखो, वैसे तो सेंटेंस के कई पार्ट होते हैं, जैसे तुम लोग बता रहे हो सब्जेक्ट है, वर्ब है, ऑब्जेक्ट है, कॉम्प्लीमेंट है, ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है, फ्रेज है, क्लॉज है, वर्ब फ्रेज है, ये सब सेंटेंस के ही पार्ट होते हैं, ठीक है। लेकिन basic part, basic parts of the sentence, फिर उसके बाद बेसिक्स को हम आगे डिटेल में स्टडी करेंगे। लेकिन अगर हम करें basics, basic parts of the sentence, तो basic part of the sentence दो होते हैं, एक होता है सब्जेक्ट, एक होता है प्रेडिकेट, ठीक है। तो वैसे तो सेंटेंस के बहुत से पार्ट होते हैं, जो भी आपने सेंटेंस में लिख दिया वो सेंटेंस का पार्ट ही है। इवन आपने अगर फुल स्टॉप लगा दिया तो वो भी तो सेंटेंस का पार्ट है। मान लीजिए क्वेश्चन खत्म हुआ और उसके बाद हमने क्वेश्चन मार्क लगा दिया, तो क्वेश्चन मार्क जो है वो भी तो उस सेंटेंस का पार्ट ही है, पार्ट सेंटेंस से अलग तो नहीं है, ठीक। तो जो भी आपने सेंटेंस में लिखा वो सब उसका पार्ट है। लेकिन अगर हम बेसिक पार्ट्स की बात करें, सेंटेंस के दो मौलिक पार्ट्स, ठीक है, तो वो सब्जेक्ट और प्रेडिकेट होते हैं, ठीक है। तो सारे एक और बच्चों के कमेंट देखते रहना। डिस्प्ले से नाम आ रहा है, अच्छा अच्छा अच्छा, ये इसको कह रहा है। हम्म। तो देखो, अभी हम बात करते हैं basic parts of the sentence की, वो मैं आपको समझा देता हूं। लेकिन उससे पहले आप ऐसे समझिए कि जो सेंटेंस है, सारे बच्चे यहाँ पे ध्यान देंगे, जो सेंटेंस है, सेंटेंस होता है एक मैसेज। सेंटेंस क्या होता है? सेंटेंस एक मैसेज होता है। अच्छा, एक चीज तुम लोगों ने कभी सोची कि भाई हम सेंटेंस क्यों यूज करते हैं? ठीक है, सेंटेंस का यूज हम क्यों करते हैं? जैसे हम सेंटेंस को लिखकर और बोलकर यूज करते हैं, क्यों करते हैं ऐसा हम बताओ तो एक बार मुझे। सारे बच्चे मुझे जल्दी से ये बताइए कि why do we need to use sentences in written और स्पोकन लैंग्वेज। स्पोकन या रिटन लैंग्वेज में हमें सेंटेंसेस की जरूरत पड़ती ही क्यों है? जल्दी से कमेंट करके बताएं बच्चे, why do we need sentences? हमें क्या जरूरत है सेंटेंस की? बैठे रहो चुपचाप मुंह बंद करें।
To communicate, to communicate, ठीक है, कम्युनिकेट करने के लिए जो हमारे पास कोई आइडिया है, कोई थॉट है, कोई नॉलेज है, कोई एक्सपीरियंस है, इसको हम शेयर करना चाहते हैं दूसरों के साथ में, या दूसरे जो शेयर कर रहे हैं उसको रिसीव करना चाहते हैं for the sake of communication. तो हमें सेंटेंस की शब्दों, वाक्यों की जरूरत पड़ती है अपनी बात दूसरों तक समझाने के लिए और दूसरों की बात खुद को समझने के लिए, इसीलिए चाहिए होता है ना। तो वो जो सेंटेंस होता है वो एक तरीके से क्या होता है, वो मैसेज होता है जो शेयर कर रहा है, मैसेज जो है वो सेंटेंस होता है। अब उस मैसेज में ना दो पार्ट होते हैं। एक पार्ट जो होता है उसे हम कहते हैं सब्जेक्ट, ठीक, एक पार्ट को हम कहते हैं प्रेडिकेट। अगर मैं आपसे कहूं कि सब्जेक्ट को जरा डिफाइन कर दीजिए मेरे लिए, मतलब मैं जानता हूं आप लोगों को पता होगा लेकिन फिर भी जानना चाहता हूं, ठीक है। बेटा आप सब सीख जाओगे। मैंने कई जगह इंग्लिश पढ़ा और कभी ए, लगी नहीं जान पाया, पता तो होता है, ये पता नहीं क्या लिख दिया तूने भाई। हम्म, सेंटेंस में सब्जेक्ट क्या होता है उसको जल्दी से, हाँ ज, सारे बच्चे जल्दी से मुझे ये बताएंगे कि सेंटेंस में सब्जेक्ट को आप डिफाइन कैसे करोगे। नाउन प्रोनाउन मत लिखो बेटा, देखो देखो होता क्या है, नाउन प्रोनाउन सब्जेक्ट होते हैं लेकिन वो सब्जेक्ट की डेफिनेशन नहीं होते ना। मैंने आपसे ये पूछा कि आप सब्जेक्ट को डिफाइन कीजिए, सब्जेक्ट होता क्या है, नाउन और प्रोनाउन मत बताइए, ठीक है। हालांकि अभी मैं तुम लोगों से कोई बहुत ज्यादा हाई फाई उम्मीदें भी नहीं कर रहा हूं। जब मैं आपको पढ़ा लूंगा दो चार छह हफ्ते, चार छह हफ्ते मान लीजिए, एक महीने तक मैं आपसे ज्यादा उम्मीदें नहीं रखता, ठीक है। उसके बाद फिर मैं आपसे उम्मीद रखूंगा कि भाई मैंने पढ़ाया तो वो आप इसको रिजल्ट में कन्वर्ट करके दो। अगर मैं कुछ समझा रहा हूँ जो पहले पढ़ा चुका हूँ उसके बेसिस पर अगर मैं आपको एक क्वेश्चन या कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ तो इसको आंसर करो शऊर से, ठीक है। अभी मैं उतनी उम्मीद आपसे नहीं रख रहा, ठीक, लेकिन इतनी कम भी मैंने उम्मीद नहीं रखी थी। एक दो बच्चों को अगर छोड़ दिया जाए तो ज्यादातर बच्चों का आंसर है कि doer of verb, doer of verb, doer of verb. बेवकूफ हो क्या बच्चों तुम, हैं? कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो तुम, कंपटीशन की तैयारी, ठीक है। अगर ये अप्रोच लेके जाओगे तो फिर बहुत दिक्कत होगी। जो सब्जेक्ट होता है वो डूअर हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है। ये बुकिश बातें, ये किताबी बातें जो आपने याद कर रखी हैं कि सेंटेंस में जो सब्जेक्ट होता है वो डूअर होता है, ठीक है, ऐसा नहीं है। मतलब ऐसा <laughs> नहीं है, मतलब मैं ये नहीं कह रहा कि सब्जेक्ट डूअर नहीं होता है, बट ऐसा नहीं कि वो डूअर हो गई होगा। अच्छा एक चीज बताओ मुझे, मैं ऐसे ओरली तुम लोगों से पूछ लेता हूं, क्या पैसिव वॉइस में जो सेंटेंस का सब्जेक्ट होता है वो कभी डूअर होता है?
मैं एक एग्जांपल लिख देता हूँ, ठीक है, मिटा दूंगा इसको। The song was sung by Mohan, या मी लिख देता हूँ, the song was sung by me. अब मुझे जल्दी से बताओ, ये जो मैंने the song लिखा है सब्जेक्ट है या नहीं है? और अगर सब्जेक्ट है तो क्या डूअर है या नहीं है? जल्दी से बता, बस जल्दी से बता, क्या ये जो मैंने the song लिखा है ये सब्जेक्ट है या नहीं है? एक बच्चा कह रहा है नहीं सब्जेक्ट नहीं है। तभी तो, तभी तो महीनों का काम तुम सालों में करते हो, इसीलिए शुरुआत गलत करते हो। सब्जेक्ट है बेटा। अभी मुझे पता है, मुझे पता है कि कुछ हमारे बच्चे होते हैं उनको इस तरीके से पढ़ा दिया गया होता है कि ये ऑब्जेक्ट है। ये एक्टिव वर्ब में ऑब्जेक्ट था, पैसिव में नहीं है। पैसिव में सब्जेक्ट बन गया। जैसे हमने लिखा क्या, देखो बच्चों, I sang the song, I sang the song जैसे हमने लिखा, तो इसमें ना आई सब्जेक्ट है और ये वर्ब हमारी एक्टिव वॉइस में है, ये वर्ब हमारी पैसिव वॉइस में है और इसमें सॉन्ग सब्जेक्ट है। अब यहां पर सब्जेक्ट डूअर है बट यहां पे डूअर नहीं है, तो इसका मतलब क्या हो गया? अगर तुम कहोगे कि सॉन्ग सब्जेक्ट नहीं है, सॉन्ग को ऑब्जेक्ट कहोगे, नहीं, ये भी सब्जेक्ट है, ये भी सब्जेक्ट है। तो सारे बच्चों को हमारे ये ध्यान रखना है कि ऐसा नहीं है कि जो डूअर होता है वही सब्जेक्ट होता है, या सब्जेक्ट जो होता है वो हमेशा डूअर होता है। सब्जेक्ट वो होता है जिसके बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। वो डूअर ऑफ द एक्शन हो भी सकता है, डूअर ऑफ द एक्शन नहीं भी हो सकता है, इट डिपेंड्स, वो डिपेंड करता है, ठीक है। तो हमें क्या ध्यान रखना है कि subject is what we talk about. आपको देखो मैं ऐसे समझाता हूं, सारे बच्चे ध्यान देंगे। जैसे मैंने आपसे कहा कि जो सेंटेंस होता है वो एक मैसेज होता है, ठीक है। सब्जेक्ट जो होता है वो उस मैसेज का टॉपिक होता है। जैसे आपने कोई मैसेज लिखा है तो मैसेज का टॉपिक जो है ना वो सब्जेक्ट है। सीधे शब्दों में कहें what we talk about, what we talk about. अब इस बात को कभी भूलना नहीं है, अगली बार अगर मैं कभी भी पूछूं, बार बार पूछी जाएंगी ये बातें क्योंकि इनकी जरूरत पड़ेगी, तो आगे हमेशा ध्यान रखना है कि subject is the part of the sentence that tells us what we talk about in the sentence. Sentence का ऐसा पार्ट जिससे हमें ये पता चले कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, वो सब्जेक्ट है, ठीक है। अब आते हैं प्रेडिकेट पे। प्रेडिकेट क्या होता है? प्रेडिकेट होते हैं डिटेल्स ऑफ द टॉपिक। देखो इन बातों में बड़ा बारीकी से देखना, ठीक है। यहां से अगर ट्रेन मिस हुई तो फिर बहुत टाइम लग जाएगा साथ में आने में, तो यहां से मिस नहीं होना, पहली क्लास से हमें मिस नहीं करना है। पहली क्लास से साथ में मेरे हो जाओगे ना तो देखना इंग्लिश कितनी अच्छी है।
तो मैंने आपको बताया कि सेंटेंस एक मैसेज होता है और सब्जेक्ट उस मैसेज का टॉपिक होता है और प्रेडिकेट उस टॉपिक की डिटेल्स होती हैं। तो प्रेडिकेट को हम ऐसे डिफाइन करेंगे, what we talk about the subject. Predicate is what we talk about the subject. जो भी हम सब्जेक्ट के बारे में बताते हैं वो प्रेडिकेट होता है। तो सेंटेंस के दो पार्ट होते हैं, एक पार्ट सब्जेक्ट होता है, एक पार्ट प्रेडिकेट होता है। सब्जेक्ट वो पार्ट होता है जिससे हमें पता चलता है कि हम सेंटेंस में किसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। प्रेडिकेट वो पार्ट होता है जिससे हमें पता चलता है कि हम सब्जेक्ट के बारे में क्या बता रहे हैं। शॉर्ट में वो बात ध्यान रखनी है कि सेंटेंस मैसेज है, सब्जेक्ट उस मैसेज का टॉपिक है और प्रेडिकेट उस टॉपिक की डिटेल्स है, ठीक। तो फिर से बता दूं, subject is what we talk about. Subject sentence का वो पार्ट होता है जिससे हमें पता चलता है हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, and predicate is what we talk about the subject, और जो सब्जेक्ट के बारे में हम बताते हैं वही प्रेडिकेट होता है, ठीक है। अब थोड़ा सा इनको और डिटेल में समझ लेते हैं। जी, मैंने एक सेंटेंस लिखा, I will never again make such a silly mistake, ठीक है, ये लिख दिया जैसे मैंने। दूसरा देखो, the man in the car that was parked there is laughing. ये मैंने दो सेंटेंस लिखे हैं। एक बार सारे बच्चे मुझे जल्दी से इनमें सब्जेक्ट और प्रेडिकेट आइडेंटिफाई करके बताएं। ये आपका क्वेश्चन वन है, ये आपका क्वेश्चन टू है। सबसे पहले क्वेश्चन वन का बताइए, सारे बच्चे बताएंगे कि क्वेश्चन वन में सब्जेक्ट क्या है, प्रेडिकेट क्या है। जल्दी से बताएं सारे बच्चे। सबसे पहले सेंटेंस में बच्चे हमें ये बताएं कि इसमें सब्जेक्ट क्या है, प्रेडिकेट क्या है। जल्दी बताओ, जल्दी से। आई लिख देते हो तुम लोग, हाँ सब्जेक्ट है आई, वेरी गुड। अब देखो हमें कुछ नहीं करना है, हमें सेंटेंस पढ़कर ये समझना है कि इस सेंटेंस में हम किसके बारे में बात कर रहे हैं। What we talk about, sentence में जिसके बारे में बात की जा रही है वही सब्जेक्ट है, ठीक। तो हम देखें इस सेंटेंस में जो स्पीकर है ना वो अपनी ही बात कर रहा है, आई मतलब आई की बात हो रही है, तो ये सब्जेक्ट हो गया। अब ये अपने बारे में क्या बता रहा है, ये अपने बारे में बता रहा है कि will never again make such a silly mistake, कि ऐसी सिली मिस्टेक अब दोबारा कभी नहीं करूंगा। ये बात इसने अपने बारे में कही है, तो ये सब्जेक्ट हो गया और ये इसका प्रेडिकेट हो गया।
ठीक, अगला देखो, the man is the man in the car that was parked there is laughing. अब जल्दी से मुझे इसमें भी बता दो, ये जो हमारा सेकंड सेंटेंस है इसका सब्जेक्ट क्या है। आप बस सब्जेक्ट बता दो, प्रेडिकेट में अपने आप समझ जाऊंगा, ठीक है। The man in the car that was parked there is laughing. चलो बताओ जल्दी से बताओ। The man in the car that is parked there is laughing. बताओ भाई। The man in the car that was parked there is laughing. Never तो प्रेजेंट इंडेफिनिट में यूज होता है बेटा, देखो प्रेजेंट इंडेफिनिट में नहीं, नेवर इंडेफिनिट टेंस में यूज होता है, ठीक है। नेवर है, ऑलवेज है, सेल्डम है, ऑफन है, यूजली है, रेगुलरली है, रेयरली है, समटाइम्स है, ओकेजनली है, फ्रिक्वेंटली है, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में नहीं, इंडेफिनिट टेंस में यूज होते हैं। बेसिक बात तो ये है। लेकिन अब आगे आप तैयार रहना, जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तो मैं आपको समझाऊंगा कि ये ऐसा नहीं कि केवल इंडेफिनिट टेंस में यूज होते हैं, ये कॉन्टिन्यूअस टेंसेज में भी यूज होते हैं, ये परफेक्ट टेंसेज में भी यूज होते हैं। हालांकि यूज तो परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में भी होते हैं, लेकिन मैं वहां तक आपको लेके नहीं जाऊंगा क्योंकि उस पर बेस्ट पेपर में क्वेश्चन नहीं आते, ठीक है। तो अगर आपको कहना ही है तो ये कहो कि ये जो always, never, seldom, often, rarely, barely ये सब होते हैं, ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में नहीं, इंडेफिनिट टेंसेज में यूज होते हैं। हालांकि वो बात अधूरी है, आधी अधूरी है, वो बुकिश बात है, ठीक है। आगे मैं आपको पढ़ाऊंगा कि ये आपके कॉन्टिन्यूअस टेंसेज में भी यूज होते हैं, परफेक्ट टेंसेज में भी यूज होते हैं, जब हम टेंस पढ़ेंगे, ठीक है। कोई बुक इस बात का आपको मतलब जरूरत नहीं पड़ेगी, वो सब किताबें किताबें भी साइड में रख दो, अभी सीखो पहले महीना भर, एक डेढ़ महीना जो मैं पढ़ा रहा हूँ बस उतना ही सीखो समझो। उसके बाद में कोई भी किताब पढ़ना, ऐसा नहीं कि मैं जो कहूँगा वही किताब पढ़ना, कोई पढ़ना, दुनिया की कोई बुक ले लेना इंग्लिश की, और वो टॉपिक वहां से प्रैक्टिस करना जो मैंने आपको पढ़ा दिया, किसी भी बुक से, कोई फर्क नहीं पड़ता, आप ऑनलाइन करो, ऑफलाइन करो, कहीं से प्रैक्टिस करो, आपसे क्वेश्चन हो जाएंगे सारे। अब इस सेंटेंस में देखो हमने क्या कहा, the man in the car that is that was parked there is laughing. ये वॉज की जगह इज करना पड़ेगा थोड़ा सा इसमें, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, हम यहाँ पे बात किसके बारे में कर रहे हैं, the man in the car that is parked there. वहां जो कार पार्क है उस कार के अंदर जो आदमी है उसकी बात हो रही है, तो ये हमारा सब्जेक्ट है कि कोई कार कहीं पे पार्क है, उस कार के अंदर एक आदमी है और उस आदमी को लेकर हम बात कर रहे हैं, तो ये हमारा सब्जेक्ट हो गया। अब हम क्या बता रहे हैं उस आदमी के बारे में, इज लाफिंग, ये इसका प्रेडिकेट है। तो इस तरीके के हम सेंटेंस में सब्जेक्ट और प्रेडिकेट आइडेंटिफाई करते हैं, ठीक है। यहां तक आ गया। अब एक चीज और देखिए, मैंने एक सेंटेंस लिखा, Mohan and his parents know me well. Mohan and his parents know me well. जल्दी से सब्जेक्ट बताओ इसका। अब दूसरा, Kamal, Kamal doesn't like sweets and sweets and eats only fruit. ऐसे मैंने लिख दिया। इन दोनों में आप मुझे प्रेडिकेट बताइए, मतलब सॉरी सॉरी सॉरी, इसमें बताओ मुझे सब्जेक्ट क्या है, इस सेंटेंस का सब्जेक्ट बताओ क्या है और इस सेंटेंस का प्रेडिकेट बताओ क्या है, जल्दी से बताओ सारे बच्चे जल्दी से। Mohan and his parents know me well, Kamal doesn't like sweets and eats only fruit. आप देखो यहाँ पे सारे बच्चों को ध्यान रखना है, मोहन के बारे में हम बात कर रहे हैं, उसके पेरेंट्स के बारे में बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर ना हम दो लोगों के बारे में बात कर रहे हैं, एक के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं दो के बारे में, एक मोहन के बारे में, उसके पेरेंट्स के बारे में, और इन दोनों को हमने एंड से जोड़ दिया। तो ये जो हमने दो सब्जेक्ट एंड से जोड़ दिए ना, इनका ध्यान से देखो प्रेडिकेट कॉमन है, नो मी वेल। अब ऐसा तो है नहीं कि हमने प्रेडिकेट अलग-अलग लिखे, प्रेडिकेट तो एक ही है, ठीक है। तो ये जो दोनों हमने सब्जेक्ट एंड से जोड़ रखे हैं ना, इनका प्रेडिकेट कॉमन है, इनके प्रेडिकेट्स अलग-अलग नहीं है, इनका प्रेडिकेट कॉमन है। तो ऐसे सब्जेक्ट्स को हम कहते हैं कंपाउंड सब्जेक्ट्स। तो ये हमारा कंपाउंड सब्जेक्ट है, Mohan and his parents. Mohan एक सब्जेक्ट है, हिज पेरेंट्स एक सब्जेक्ट है, दोनों को एंड से जोड़कर कॉमन प्रेडिकेट के लिए यूज कर लिया, तो ये हो गया कंपाउंड सब्जेक्ट। तो इसे हम कहते हैं कंपाउंड सब्जेक्ट। अब कोई बच्चा ये सोचे कि अभी तो चलो हमने दोनों को एंड से जोड़ रखा है तो हम इन्हें कंपाउंड सब्जेक्ट कह रहे हैं, लेकिन अगर मान लो एंड से ना जोड़ रखा होता, केवल हमने मोहन लिखा होता या केवल हिज पेरेंट्स लिखा होता, तो फिर हम हिज पेरेंट्स को केवल या केवल मोहन को हम क्या कहते हैं?
सब्जेक्ट कहते हैं, सब्जेक्ट कहते हैं। नहीं तो कोई अगर एडजेक्टिव यूज ही करना था तो सिंपल सब्जेक्ट कह सकते थे, सिंपल सब्जेक्ट, ठीक है। बट सिंपल बोलने की कोई जरूरत होती नहीं, उसको आप सिंपली सब, सब्जेक्ट कहिए। तो कई बार ऐसा भी होता है कि हम दो सब्जेक्ट को एंड से जोड़ करके उनके लिए कॉमन प्रेडिकेट यूज कर लेते हैं, तो ऐसे सब्जेक्ट्स को फिर हम कहते हैं कंपाउंड सब्जेक्ट, ठीक है। अब यहाँ जी, यहाँ आप देखोगे आपका सब्जेक्ट एक है कमल, हम कमल के बारे में कुछ बता रहे हैं। ध्यान से देखो तो पता चलेगा हम कमल के बारे में दो चीजें बता रहे हैं। एक तो कमल के बारे में हम ये बता रहे हैं कि उसको मिठाइयां पसंद नहीं है, ठीक है। यहाँ पर एक ये सब्जेक्ट था, एक ये सब्जेक्ट था, दोनों मिलकर कंपाउंड सब्जेक्ट बन गए। यहाँ पे हमने कमल के बारे में एक बात तो ये बताई कि उसको मिठाइयां पसंद नहीं है। दूसरी बात हम बता रहे हैं ईट्स ओनली फ्रूट, कि वो केवल फल खाता है, ठीक है। ये दूसरा प्रेडिकेट हो गया। तो यहाँ पे आप देखोगे कि हमने जो हमारा सब्जेक्ट है कमल, उसके बारे में दो बातें बताई हैं। देयर आर टू डिटेल्स। हमने क्या पढ़ा था, सेंटेंस एक मैसेज है, सब्जेक्ट उस मैसेज का टॉपिक है, प्रेडिकेट उस टॉपिक की डिटेल्स है। तो यहाँ पर हम देखें तो हमारा सब्जेक्ट है, उसके बारे में हम दो डिटेल्स दे रहे हैं। पहली डिटेल कि डजंट लाइक स्वीट्स, कि उसको मिठाई नहीं पसंद है। दूसरी डिटेल ईट्स ओनली फ्रूट, केवल फल खाता है। अभी जो दोनों हमने प्रेडिकेट लिखे ना, इनके सब्जेक्ट अलग अलग नहीं है, इन दोनों का सब्जेक्ट ना कॉमन है, तो इसीलिए हमने इन दोनों प्रेडिकेट्स को एंड से जोड़ रखा है, ठीक। तो ये जो हमने लिख रखा है ये हमारा कंपाउंड प्रेडिकेट है, ये हमारा कंपाउंड प्रेडिकेट है, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो ये मैंने आपको समझा दिया सब्जेक्ट क्या होता है, प्रेडिकेट क्या होता है, clear. Subject is what we talk about. अगली बार कोई पूछे कि सब्जेक्ट क्या होता है तो ये मत कहना है कि सब्जेक्ट डूअर होता है, वो डूअर हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, ठीक है। Subject is what we talk about, subject वो होता है जिसके बारे में हम बात करें, ठीक है। अब प्रेडिकेट जो हम सब्जेक्ट के बारे में बताएं वो सब्जेक्ट का प्रेडिकेट होता है, ठीक है। फिर कंपाउंड सब्जेक्ट और कंपाउंड प्रेडिकेट क्या होता है ये भी क्लियर हो गया कि अगर हम कभी किसी एक प्रेडिकेट के लिए दो सब्जेक्ट को एंड से जोड़कर यूज करें तो फिर वो कंपाउंड सब्जेक्ट बन जाता है। उसी तरीके से अगर हम एक कॉमन सब्जेक्ट के लिए दो प्रेडिकेट एंड से जोड़ करके यूज करें तो फिर वो कंपाउंड प्रेडिकेट बन जाता है। यहाँ तक क्लियर, आगे बढ़िए। तो part, basic part of the sentence हमने कवर कर लिया, सब्जेक्ट और प्रेडिकेट। अब हम इसके आगे बढ़ते हैं। इसके आगे हम कवर करते हैं आपका types of the sentence. Live हूं बेटा, इसमें भी डाउट कर रहे हो, अरे लाइव हूं, ठीक। अब जल्दी से <laughs> वहम का कोई इलाज नहीं है, ठीक है। मोतियाबिंद का इलाज है, ठीक है, बट वहम का कोई इलाज नहीं है। बच्चा सोच रहा है पता नहीं गुरुजी लाइव तो नहीं है, रिकॉर्ड तो नहीं पढ़ा रहे हैं। नहीं बेटा, ये लाइव का बैच है, सारी क्लासेस लाइव होंगी, तुम लोगों के डाउट्स भी लाइव में लिए जाएंगे, ठीक है। हम्म। अब मुझे जल्दी से बच्चे ये बताओ सारे लोग, there are how many types of sentences, sentences के टाइप्स कितने होते हैं जल्दी से बताओ। Types of the sentence, sentence के टाइप्स।
वहमी बच्चे हैं अपने यहाँ। गुरुजी पे शक करते हुए, गुरुजी पे शक करते हो तुम? हाँ? बढ़िया सर, कलयुग आ गया। तो पहले गुरुजी हुआ करते थे, फिर गुरुजी से आचार्य हुए, ठीक है, फिर आचार्य से, फिर आचार्य से क्या हुए, मुंशी जी हुए, मास्टर हो गए, हैं, अब कहाँ पहुँच गए? कोई बता रहा है तीन, कोई बता रहा है पांच, और भी हैं क्या तीन पांच के अलावा भी कोई है? ऐसा भी कोई है जिसको लगता है कि तीन पांच के अलावा भी कुछ और है? चलो बढ़िया। खैर जो तीन कह रहे हैं वो भी सही है, जो पांच कह रहे हैं वो भी सही है, तुम में से गलत कोई भी नहीं है। एक्चुअली होता है क्या, सेंटेंसेस को कैटेगराइज करने के तरीके दो होते हैं। एक तरीके से जब हम सेंटेंस को कैटेगराइज करते हैं, ठीक है, तो ये होते हैं पांच तरीके के। दूसरे तरीके से कैटेगराइज करते हैं तो ये होते हैं तीन तरीके के। जो इनका तीन तरीका वाला है कैटेगराइजेशन, उसके लिए अभी हम तैयार नहीं है, क्योंकि उसके लिए ना हमें कुछ बेसिक्स और सीखने समझने हैं, फिर हम वहां पर आएंगे, वो थोड़ा सा टेक्निकल अप्रोच के साथ में, ठीक है, तो वो हम अगली क्लास में आएंगे। आज की क्लास में हम सेंटेंस का वो टाइप पढ़ते हैं जिसके हिसाब से पांच होते हैं, ठीक है। तो जो बच्चे हमारे ये कह रहे हैं कि sentences are of three types, कि सेंटेंसेस तीन टाइप के होते हैं, वो एकदम सही कह रहे हैं, ठीक है। जो ये कह रहे हैं कि सेंटेंसेस जो होते हैं वो पांच तरीके के होते हैं, वो भी सही कह रहे हैं। ये डिपेंड करता है कि आप कैटेगराइजेशन किस बेसिस पे कर रहे हो सेंटेंस का, ठीक है। जो तीन टाइप वाला कैटेगराइजेशन होता है उसको समझने के लिए अभी हमें कुछ और डिटेल समझने की जरूरत है, फ्रेजेस, क्लॉजेस, उनकी थोड़ी डिटेल हमें सीखने की जरूरत है, जो मैं आपको अगली क्लास में समझाऊंगा, ठीक है। आज की क्लास में हम पढ़ते हैं सेंटेंस का कैटेगराइजेशन जिसके अकॉर्डिंग ये पांच होते हैं। तो ये जो सेंटेंस का कैटेगराइजेशन होता है जिसके अकॉर्डिंग सेंटेंस के टाइप्स पांच होते हैं, ये होता है अकॉर्डिंग टू फंक्शन। अगर हम सेंटेंसेस को कैटेगराइज करें अकॉर्डिंग टू फंक्शन कि सेंटेंस का काम क्या है, ठीक है, कि कोई भी हमने सेंटेंस लिखा या बोला है उसके थ्रू किस फंक्शन को परफॉर्म किया जा रहा है, उसका बेसिक फंक्शन क्या है, तो इसके हिसाब से सेंटेंसेस जो होते हैं वो पांच तरीके के होते हैं। When we categorize sentences according to their function, there are only five types of sentence. Done? अब देखो कौन कौन से हैं वो समझ लेते हैं। एक सेंटेंस है असर्टिव, एक सेंटेंस है नेगेटिव, मतलब ये टाइप, ठीक है। दूसरा सेंटेंस का टाइप है इंटरोगेटिव, फोर्थ टाइप है सेंटेंस का एक्सक्लेमेटरी, और फिफ्थ टाइप है सेंटेंस का ऑप्टेटिव। तो जब हम सेंटेंसेस को उनके फंक्शन के बेसिस पर कैटेगराइज करें तो ये सेंटेंस पांच तरीके के आपके होते हैं। असर्टिव, सॉरी सॉरी गलती से नेगेटिव लिख गया, कौन सा गैप हो गया बीच में से, एक मिनट। नेगेटिव पॉजिटिव जो होते हैं ना सेंटेंस के टाइप नहीं होते, वो सेंटेंस की पोलैरिटी होती है, ठीक है, ये ध्यान रखना। पोलैरिटी वगैरह मैं आगे आपको पढ़ा दूंगा इंडिपेंडेंट कॉन्सेप्ट्स में। Assertive, interrogative, imperative, exclamatory, exclamatory और optative. So these are the five types of sentences when we categorize them according to the function that they perform. ठीक, तो जो नेगेटिव गलती से लिख गया था वो एक्चुअल में बोलते समय लिख गया, बट नेगेटिव कोई सेंटेंस का टाइप नहीं होता, ठीक है, सारे बच्चों को ध्यान रखना है। नेगेटिव, पॉजिटिव, ये सब सेंटेंस की पोलैरिटी होती है। वो आगे जब थोड़ा सा हम लेवल आ जाएगा हमारा, जब मुझे लगेगा कि अब ये चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस कर सकता हूँ और आप, आप इनको समझने के लिए तैयार हो, तब मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा, ठीक। तो नेगेटिव पॉजिटिव सेंटेंस का टाइप ना नहीं होता है, ध्यान रखना। ये होते हैं सेंटेंस के type, assertive, interrogative, imperative, exclamatory और ऑप्टेटिव। अब हमें क्या करना है, इनको समझना है कि भाई कौन से सेंटेंस होते हैं असर्टिव। आपने हो सकता है कुछ बुक्स वगैरह में पढ़ा हो कि असर्टिव सेंटेंसेस को लिखा होता है डिक्लेरेटिव सेंटेंस, डिक्लेरेटिव, ठीक है, तो वो एक ही बात होती है, डिक्लेरेटिव कहिए या असर्टिव कहिए, एक ही बात होती है। एक वर्ब होती है असर्ट, एक वर्ब होती है असर्ट। असर्ट का मतलब होता है टू स्टेट समथिंग, कुछ कहना, कुछ बताना, कोई बात स्टेट करना। स्टेट करना मतलब कथन, कहना। तो ऐसे सेंटेंसेस जिनमें हम कोई बात किसी को बताते हैं, कुछ डिक्लेयर करते हैं, ये है, ये नहीं है, ऐसा होगा, ऐसा नहीं होगा, इन्हें हम कहते हैं, ठीक है, इन्हें हम क्या कहते हैं, इन्हें हम कहते हैं असर्टिव सेंटेंसेस, ठीक। तो आप सीधे शब्दों में ऐसे समझ लीजिए कि असर्टिव सेंटेंसेस होते हैं स्टेटमेंट्स। हमने कोई स्टेटमेंट दिया, हमने कोई बात कही, बोली, बताई, तो वो एक असर्टिव सेंटेंस है, ठीक। इंटरोगेटिव सेंटेंसेस होते हैं क्वेश्चंस। अगर हम किसी से कुछ पूछ रहे हैं तो वो सेंटेंस इंटरोगेटिव हो गया, ठीक। इंपेरेटिव सेंटेंसेस जो होते हैं ये इंस्ट्रक्शंस होते हैं, इंस्ट्रक्शंस कि हमने किसी को कुछ कहने करने के लिए इंस्ट्रक्ट, इंस्ट्रक्ट किया, भले ही ऑर्डर की फॉर्म में किया या रिक्वेस्ट की फॉर्म में किया, वो अलग बात है, ठीक है। तो इंस्ट्रक्शंस जो होते हैं वो इंपेरेटिव सेंटेंसेस होते हैं। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंसेस होते हैं sudden expression of feelings, sudden expression Sudden expressions of our feelings, हमारी फीलिंग्स के sudden expressions, feelings of joy, feelings of sorrow, feelings of surprise etcetera. Optative sentences जो होते हैं ये होते हैं blessings, wishes, greetings etcetera, greetings etcetera. जो हमारी मतलब विशेस होती हैं, ग्रीटिंग्स होती हैं, ब्लेसिंग्स होती हैं दूसरों को लेकर, ठीक है, उनको जो एक्सप्रेस करते हैं सेंटेंस वो ऑप्टेटिव होता है। यहाँ तक आगे अब एग्जांपल से भी जरा मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए, असर्टिव सेंटेंसेस दो तरीके के होते हैं, नेगेटिव पॉजिटिव। एक जिसमें आप स्टेट करते हो किसी चीज का होना और एक जिसमें स्टेट करते हो किसी चीज का नहीं होना, ठीक है। ही लिव्स here, वो यहाँ रहता है। ही डजंट लिव here, वो यहाँ नहीं रहता है, ठीक। तो ये दोनों ही ना असर्टिव सेंटेंस है। इसमें हम बता रहे हैं कुछ होने के बारे में, इसमें हम बता रहे हैं कुछ नहीं होने के बारे में, बट दोनों ही असर्टिव हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, नेगेटिव पॉजिटिव जो होते हैं वो सेंटेंस के टाइप्स नहीं होते हैं, सेंटेंस की पोलैरिटी होती है। कोई क्वेश्चन भी नेगेटिव हो सकता है, है ना। तो हमने लिखा he lives here, he doesn't live here, दोनों ही असर्टिव सेंटेंस है। फिर आ जाते हैं आपके इंटरोगेटिव पे। इंटरोगेटिव सेंटेंसेस होते हैं क्वेश्चंस, जिनमें हम कुछ बताते नहीं हैं बट पूछते हैं किसी से। अब पूछने के तरीके भी दो होते हैं। पूछने वाली बातें अगर होती हैं, क्वेश्चंस होते हैं, अगर हम उनको कैटेगराइज करें तो ये भी दो तरीके के होते हैं। एक तो आपने किसी से पूछा जो केवल यस एंड नो में रिप्लाई किया जा सकता है, ठीक है, yes and no answer type के क्वेश्चंस, वो हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट होते हैं। जैसे मान लो मैंने लिख दिया do you, did you go there. जैसे हमने कैसे पूछा did you go there, ठीक, did you go there, एक क्वेश्चन हो गया। दूसरा क्वेश्चन हमने पूछा, एक क्वेश्चन हमने किसी से पूछा did you go there, ठीक है, ये हो गया एक क्वेश्चन। दूसरा हमने पूछा why did you go there, when did you go there, why did you go there, when did you go there, ऐसे कुछ पूछ दिया। How did you go there, ऐसे पूछ दिया। तो अब ध्यान से देखो, ये जो क्वेश्चन है जिसमें हमने हेल्पिंग वर्ब से शुरुआत की है did you go there, इसको यस या नो में रिप्लाई किया जा सकता है। मान लो हमने किसी से पूछा did you go there, गए थे वहां, तो उसने कह दिया हाँ मैं गया था। फिर मैंने किसी से पूछा why did you go there, क्यों गए थे, अब तो यस या नो में रिप्लाई नहीं कर सकता है। अगर मान लो हमने किसी से पूछा did you go there, then he can reply in yes और नो। लेकिन अगर हम किसी से पूछते हैं why did you go there, तो अब तो यस नो में रिप्लाई नहीं कर पाएगा, अब तो उसको रीजन बताना पड़ेगा, ठीक है। तो आपको ध्यान रखने क्वेश्चंस दो तरीके के होते हैं। एक ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनको हम केवल यस या नो में रिप्लाई डिमांड करते हैं, वो हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट होते हैं। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनमें हम कोई डिटेल डिमांड करते हैं, यस नो में रिप्लाई नहीं, डिटेल डिमांड करते हैं। तो जिस तरीके की डिटेल हम डिमांड करते हैं उस तरीके का हम क्वेश्चन वर्ड यूज कर लेते हैं। अब जैसे हमें रीजन जानना है कि ये क्यों गया था, तो हमें रीजन जानना है, तो रीजन के लिए हमने क्वेश्चन वर्ड वाई लिख दिया यहाँ पे, तो अब उसको आंसर करते समय रीजन बताना पड़ेगा। अगर हमें मैनर जानना होता कि कैसे गया, बस, बस से गया, पैदल गया, तो हम हाउ लिख देते, how did you go there. अगर हमें टाइम जानना होता तो हम व्हेन लिख देते। अगर हमें प्लेस जानना होता कि कहाँ गया था तो हम वेयर लिख देते। बात समझ आ रही है? तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनमें हम कुछ डिटेल डिमांड करते हैं, कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनमें हम केवल यस या नो डिमांड करते हैं। तो जिनमें हम कोई डिटेल डिमांड करते हैं उनमें हमें डिटेल के अकॉर्डिंग स्पेसिफिक क्वेश्चन वर्ड यूज करना पड़ता है, जिन्हें आप डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स कहते हो, मैं क्वेश्चन वर्ड कहता हूँ कई बार, ठीक है। तो ये जो वाई है ना, ये क्वेश्चन वर्ड है। तो क्वेश्चंस भी दो तरीके के, एक वो जो हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट होते हैं जिन्हें यस नो में रिप्लाई किया जा सकता है, एक वो जो किसी डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड से स्टार्ट होते हैं, ठीक है। उसके बाद में देखिए अगला इंपेरेटिव सेंटेंस होते हैं स्टेटमेंट्स, इंस्ट्रक्शंस। जैसे हमने किसी को ऑर्डर, एडवाइस या रिक्वेस्ट किया तो वो इंपेरेटिव सेंटेंस हो गया। फॉर एग्जांपल जैसे हमने किसी से कहा सिट डाउन, बैठ जाओ, ये ऑर्डर हो गया, मान लो किसी के लिए ऑर्डर हो गया। प्लीज वॉक फास्ट, कृपया थोड़ा तेज चलने, ये रिक्वेस्ट हो गई। तो इस तरीके के सेंटेंसेस जिनमें हम किसी को ऑर्डर, एडवाइस या रिक्वेस्ट करते हैं, ठीक है, ये होते हैं इंपेरेटिव सेंटेंसेस। प्लीज काइंडली जब भी लिखा हो तो वो हमेशा रिक्वेस्ट होती है, ध्यान रखना, ठीक। अगला देखो एक्सक्लेमेटिव सेंटेंसेस। एक्सक्लेमेटिव सेंटेंसेस जो होते हैं हमारी फीलिंग्स का सडन एक्सप्रेशन होते हैं। How sweet the song is, how sweet the song is, कितना स्वीट सॉन्ग है, ठीक है। या दूसरा alas he is dead, alas he is dead. तो अभी जो दोनों सेंटेंस आप देखेंगे ना, इसमें एक्सप्रेशन ऑफ सॉरो है। कोई पर्सन जो है ना सॉरो एक्सप्रेस कर रहा है, अलास ही इज डेड, दुख की बात है, ठीक है। इसमें हमने लिखा how sweet the song is, कोई पर्सन है तो जो सॉन्ग की स्वीटनेस से इतना ज्यादा प्रभावित हो गया कि उसने एक्सक्लेम कर दिया कि भाई इतना स्वीट, मतलब he has not expected it, तो ये उसके लिए सरप्राइजिंग हो गया, ठीक। तो इस तरीके के स्टेटमेंट्स जो होते हैं ये आपके होते हैं exclamatory sentences. At the end of the exclamatory sentences we use mark of exclamation, ठीक है। At the end of the questions we use mark of interrogation. तो क्वेश्चंस हम, ठीक है, कोई भी सेंटेंस जो होता है उसके एंड में ना हमें एंड मार्क्स यूज करने होते हैं। तो जैसे असर्टिव सेंटेंस एंड होता है तो हम उसके साथ में यूज करते हैं फुल स्टॉप। इंटरोगेटिव सेंटेंस के लास्ट में यूज करते हैं क्वेश्चन मार्क। एक्सक्लेमेटिव सेंटेंसेस के एंड में यूज करते हैं मार्क ऑफ एक्सक्लेमेशन, ठीक है। अब आगे ऑप्टेटिव सेंटेंसेस। ऑप्टेटिव सेंटेंसेस जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये ब्लेसिंग्स, विशेज और ग्रीटिंग्स होती हैं, ठीक। मान लो हमारे घर पे मेहमान आए और हमने उनसे कहा यू आर वेलकम, तो आप देखिए you are welcome को अगर हम कैटेगराइज करें तो हम इसको क्या कहें? क्या ये कोई स्टेटमेंट है? क्या ये हमने कोई बात बताई है किसी को? क्या ये क्वेश्चन है? क्या हमने किसी से कुछ पूछा है? क्या ये कोई ऑर्डर एडवाइस रिक्वेस्ट है? क्या ये कोई sudden expression of our feeling है? नहीं, ये ग्रीटिंग है, अभिवादन है। आपके घर पे कोई आया तो आप उसको welcome कर रहे हो, आप उसका स्वागत कर रहे हो, it's greeting. It is not sudden expression of feelings, it is not an instruction, it is not an interrogation, it is not a statement. ये आपका ग्रीटिंग है, अभिवादन है। तो ये ऑप्टेटिव सेंटेंसेस, ठीक है। May you live long, may you live long, ठीक है, आप दीर्घायु हो, आपका जीवन लंबा हो, प्रेयर है किसी के लिए, ठीक है, ये किसी के लिए प्रेयर, हम प्रे कर रहे हैं किसी के लिए, ठीक है। तो ये आपका ऑप्टेटिव सेंटेंस है। तो कुल मिला के जब हम सेंटेंसेस को अकॉर्डिंग टू फंक्शन कैटेगराइज करते हैं तो there are five types of sentences: assertive, interrogative, imperative, exclamatory, optative, ठीक है। अभी तक मैंने आपको जो भी पढ़ाया बताया ये शुरुआत है। जैसे कि आपको पता ही है कि हमारे ये इंग्लिश Foundation Batch की पहली क्लास है, ठीक है। तो फर्स्ट क्लास में हमने शुरुआत बिल्कुल बेसिक से की है। लोग इसको जीरो बोलते हैं, जीरो टू हीरो, हालाँकि मैं जीरो वर्ड यूज करना अवॉइड करता हूँ, बट आप जीरो मान सकते हो, है ना। अब ये जो हम टॉपिक कवर कर रहे हैं सेंटेंस, उसका एक सब टॉपिक हमने कंप्लीट कर लिया है। मे मॉडल होता है बेटा। कोई बच्चा पूछ रहा है कि सर ये मे क्या होता है, मे you live long, तो may is a modal, may modal होता है। मॉडल्स जो होते हैं, जैसे मे मॉडल है, इसका यूज हम एक तो गेस के लिए करते हैं, व्हेन वी गेस समथिंग, ठीक है, तब यूज करते हैं। इसके अलावा मे मॉडल का यूज हम ब्लेसिंग्स, विशेष, प्रेयर्स के लिए भी करते हैं, ठीक। चलिए, तो अभी इनसे रिलेटेड आपको कोई क्वेश्चन हो तो एक मिनट में आप पूछ सकते हो मुझसे। आज की इस क्लास को मैं यहाँ पर एंड करूँगा और आपके लिए ना कुछ क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ जो इस पीडीएफ में है, ये आपको ऐप पर मिल जाएगी पीडीएफ, ठीक है। क्वेश्चंस देखो क्या है, मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको करना क्या है क्वेश्चंस में बता देता हूँ। ये आपका होमवर्क है जो आपको कर लेना है, और कल मैं ये होमवर्क जो आपको देकर जा रहा हूँ इसका डिस्कशन करूँगा पहले, अब फिर उसके बाद में सेंटेंस से रिलेटेड हम कुछ और चीजें डिस्कस करेंगे, मतलब लेवल धीरे धीरे उठता जाएगा, ठीक है। ये क्वेश्चंस मैं आपको दिखा देता हूँ नेक्स्ट क्लास में। अब यहां देखिए, ये आपके क्वेश्चंस हैं, इनमें आपको क्या करना है मैं बता देता हूं, किस तरीके के क्वेश्चंस है समझ लीजिए, ठीक है। Find the types, subjects and predicates of the following sentences. यहां पर आपके पास में कुछ सेंटेंसेस हैं, आपको उन सेंटेंसेस के टाइप्स पता करने हैं जो अभी हमने डिस्कस किए हैं, उनके हिसाब से देखना है कौन से टाइप का सेंटेंस है, और उस सेंटेंस का सब्जेक्ट और प्रेडिकेट आइडेंटिफाई करना है। ये आपका होमवर्क है।
ये आपको पहले से करके रखना है, जिससे कि अगली क्लास में हम इसको जल्दी से डिस्कस करने के बाद में, ठीक है, अब फिर तुरंत पहुंच जाएंगे अपना सेंटेंस से रिलेटेड अदर टॉपिक्स पे, अदर डिटेल्स को कवर करने, ठीक है। तो ये क्वेश्चंस जो है ना, ये आपको पीडीएफ में मिल जाएंगे, ये, ये पीडीएफ आपको ऐप पर मिल जाएगा और वहां से अपना प्रैक्टिस कर लीजिएगा, आपका होमवर्क हो गया। बाकी है शुरुआत हो गई है, the first step has been taken, ठीक है, पहला कदम उठाया जा चुका है। मेहनत तो हम लोग कर ही रहे हैं, बाकी सारे बच्चे भी बहुत सिंसियर हैं अभी तक जैसा मैंने देखा। स्क्रीनशॉट लेने की कोई जरूरत नहीं बेटा, ये आपको मिल जाएगा, ये पीडीएफ ही आपको मिल जाएगा। क्यों स्क्रीनशॉट लोगे, पूरा पीडीएफ मिल जाएगा आपको, जो पढ़ाया है वो भी उसमें लिखा रहेगा और ये क्वेश्चंस भी लिखे रहेंगे, ठीक है, बढ़िया। चलें तो अब आपकी आठ बजे क्लास है gs की ना, अब आपकी gs की क्लास है, राजेश शुक्ला सर से gs पढ़िए, सर आपको gs पढ़ाएंगे, ठीक है। और अगली क्लास से पहले ये होमवर्क सबको करके रहना है। जो भी आज पढ़ाया गया इससे रिलेटेड कोई डाउट, कोई क्वेश्चन, कोई कन्फ्यू-, अभी तो चूंकि शुरुआत है तो ज्यादा डाउट कंफ्यूजन कुछ आएगा नहीं, लेकिन फिर भी मान लो कोई डाउट या कंफ्यूजन आ जाए, ठीक है, तो आप अपने डाउट या कंफ्यूजन को अगली क्लास में शुरुआत में ही पूछ लेंगे। मेरी एक आदत है, मैं क्या करता हूँ, क्वेश्चंस के मैं मतलब आपके डाउट्स को ना बीच क्लास में डील नहीं करता, थोड़ा सा रिदम टूट जाता है सीखने और सिखाने वाले दोनों का। तो हम अपनी क्लास में, आज तो डेढ़ घंटे की क्लास हो पाई, आगे से आपकी क्लास है दो घंटे की हुआ करेंगे, तो हम अपने दो घंटे में ना शुरुआत के जो दस पंद्रह मिनट होते हैं वो डाउट्स के लिए रखेंगे। पिछली क्लास में जो भी पढ़ाया था उससे रिलेटेड जो भी डाउट, जो भी कंफ्यूजन है वो फर्स्ट टेन मिनट्स में आप मुझसे पूछ लीजिए, मैं आपके क्लियर कर दूंगा। फिर पंद्रह मिनट निकल जाने के बाद में फिर हम पूरी क्लास में पढ़ाई करेंगे, ठीक है। इस तरीके से आपका आगे से सिलेबस चला करेगा, सही है। तो आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू एवरीबॉडी, मेहनत करते रहिए, आगे बढ़िए, गुड नाइट।